नमस्कार छात्रों, welcome back. एक बार आप सबका फिर से स्वागत है Decode Exam में। जैसा कि आपको पता है कि क्रैश कोर्स सीरीज जो चल रही है हमारी, ठीक है, लेसन वन, लेसन टू, लेसन थ्री करते हुए आज आप जो देख रहे हैं लेसन अट्ठारह, ये जो हमारा सीक्वेंस है उसी के क्रम में आप सभी सब्जेक्ट को जो है प्राप्त कर रहे होंगे। तो रेगुलर छात्रों, आप सबसे बस यही एक हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी कि आप क्लासेस को पूरा तक देखिए, पूरा लास्ट तक देखिए, ठीक है, स्किप मत करिएगा चीज़ों को, क्योंकि कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं और आपने पढ़ा भी होगा, हो सकता है कि आपने रिवीजन ना किया हो, तो यहाँ पे वो आपकी चीज़ें सामने आई और आप उसको स्किप कर जाएँ। तो उम्मीद है कि छात्रों आपको कंटेंट समझ में आ रहा होगा और अच्छा भी लग रहा होगा आपको, ठीक है। तो उसी के क्रम में छात्रों आज हमारा जो टॉपिक है बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ह्यूमन का blood circulatory system, रुधिर परिसंचरण तंत्र, ठीक है। आज हम इसमें पढ़ेंगे छात्रों रुधिर के बारे में, ठीक है, रुधिर के कंपोनेंट यानी कि उसके संघटक के बारे में पढ़ेंगे रुधिर के, और हम लोग पढ़ेंगे सबसे इंपॉर्टेंट हमारे शरीर का एक ऑर्गन है जिसे बोलते हैं हृदय, ठीक है, हृदय से संबंधित जो भी उसकी आंतरिक और बाह्य संरचना के बारे में, इन सब के बारे में भी हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे और देखेंगे कि ये रुधिर परिसंचरण तंत्र को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा गया और इसका क्या कार्य है और क्या क्या इसके संघटक है। तो चलिए छात्रों लास्ट तक बने रहिएगा, हम लोग आज इस क्लास को शुरू कर रहे हैं, ठीक है। टॉपिक का नाम याद रखिएगा, रुधिर परिसंचरण तंत्र या रक्त परिसंचरण तंत्र, दोनों बातें एक ही हैं। तो सबसे पहला सवाल जो आता है हमारे दिमाग में छात्रों, आपने देखा होगा कि हमारे पूरे शरीर के अंदर विभिन्न प्रकार के अंग पाए जाते हैं, आप समझ लीजिएगा सबका अपना अपना एक काम है। सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करें कि वो है फ्यूल, जिसको हम ईंधन कह सकते हैं छात्रों। पूरे शरीर के अंदर ट्रांसपोर्टेशंस के लिए, परिवहन कराने के लिए एक अति महत्वपूर्ण अंग है जिसे हम हृदय कहते हैं छात्रों। और आप सबको पता होगा कि पूरे शरीर में हमारे एक जाल बिछा हुआ है छोटी छोटी रक्त वाहिनियों का, बड़ी से लेकर छोटी छोटी रक्त वाहिनियां जो पूरे शरीर में रक्त को प्रवाह कराने में मदद करती हैं छात्रों। अगर आप देखें तो ट्रांसपोर्ट किया जाता है ब्लड को, और ब्लड के साथ हमारे रुधिर के साथ बहुत सारी अति आवश्यक चीज़ों को पूरे शरीर में उसका परिगमन कराया जाता है, चाहे वो विटामिन हो, चाहे वो हार्मोन्स हो, चाहे वो मिनरल्स हो, चाहे वो छात्रों कोई भी तरह की मेडिसिन हो, चाहे वो कोई प्रकार का टॉक्सिन या जहरीला पदार्थ हो, सारी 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 चीज़ों को, ग्लूकोज हो, चाहे कोई भी कोई भी एंजाइम्स हो, उसका पूरे शरीर में परिवहन कराने के लिए हमारे रुधिर काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। और उससे ज़्यादा आवश्यक चीज़ आप सबको छात्रों पता होगा जो कि ऑक्सीजन और सी ओ टू की सप्लाई है छात्रों, ये भी आप जानते होंगे। तो कुल मिला के इसी क्रम में छात्रों हमारा जो एक टॉपिक है जिसका नाम है रुधिर परिसंचरण तंत्र, इसमें तीन मुख्य बातें हैं हमारे शरीर के अंदर। पहला, एक हमारे शरीर में पंपिंग ऑर्गन है, नेचर ने बनाया। तो कहते हैं कि शरीर में सबसे पहले शरीर में सबसे पहले जब बच्चा पैदा होता है, माँ के अंदर बनना शुरू होता है, तो शुरुआत के दिनों में अगर हम देखें सबसे पहला अगर कोई अंग है जो निर्मित होता है उसका नाम है हृदय छात्रों। बेहद इंपॉर्टेंट है, हार्ट बोलते हैं, हृदय बोलते हैं हम लोग, उर्दू में दिल बोलते हैं, सबको अच्छी तरीके से आप सब परिचित हैं इससे, ठीक है।
कहने का मतलब हृदय क्या है हमारा, बिल्कुल उसी तरह से जैसे पंपिंग सेट होता है, आपने देखा होगा, मोटर होती है जो कि पानी को पंप करता है, ठीक है। यहाँ पानी नहीं है शरीर में, हमारे पानी की जगह पर रुधिर को पंप कराने के लिए एक सेट है जिसका नाम है हृदय या हार्ट है छात्रों। फिर जिस प्रकार से हमने आपसे बताया कि पानी को, ठीक है, पाइप्स के जरिए से पूरे शरीर, पूरे घर में पहुंचाया जाता है जहां आपको पहुंचाना है। उसी तरह से हमारे शरीर में छोटी छोटी रक्त वाहिकाएं हैं, ब्लड वेसल्स हैं छात्रों, उनका अलग अलग प्रकार का काम है, अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम से जानी जाती हैं, वो पूरा नेटवर्क है, ठीक है छात्रों। उनको भी हम लोग पढ़ेंगे। उनके माध्यम से पूरे शरीर में जो जो रक्त को पंप किया गया हृदय के द्वारा, ठीक है, उसको पूरे शरीर में पहुंचाया जाता है जहां तक उसको चाहना चाहिए। दूसरा क्या चीज़ पहुंचाना है छात्रों, तीसरा जो Components है हमारे blood circulatory system का वो है हमारा रुधिर, रक्त, ब्लड, खून, लोहित, कुछ भी आप कह सकते हैं। इनको भी हम लोग छात्रों बाद में पढ़ेंगे। सबसे पहली चीज यहां पे कह रहा है ये अंगों और वाहिकाओं का एक नेटवर्क है जो कोशिकाओं से रक्त, पोषक तत्व, हार्मोन, ऑक्सीजन और अन्य गैसों के प्रवाह के लिए जिम्मेदार है छात्रों। हमने फिर वही आपसे बताया कि ट्रांसपोर्ट कराने के लिए, सपोज करिए आपके सिर में दर्द है छात्रों, तो आप दवा सिर में नहीं खाते, आप मुंह से खाते हैं, आपके पेट में जाता है, पेट में जाके वो डिजॉल्व हो जाती है, वो घुल जाती है, घुलने के बाद उसको समस्त अंगों से होते हुए हृदय तक पहुंचाया जाता है। और छात्रों हृदय का पूरा काम क्या है, शरीर के अंदर रुधिर को पंप कर देना। अब आप सोचिए कि वो दवा जो है वो पूरे शरीर में ब्लड में घुलती है, हृदय के द्वारा पंप करा दी जाती है, उसको प्रवाहित करा दिया जाता है, फिर वो सिर के अंदर, पाँव के अंदर, बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में जो है ब्लड के अंदर वो दवा जाती है। ज़रूरत जहाँ पर होती है वह वहाँ पे काम करती है छात्रों। कभी आपने नहीं सुना होगा कि अगर आपके सिर में दर्द है तो टैबलेट को या कैप्सूल को आप सिर में लगवाते हैं या सिर के अंदर रखते हैं। पैर में आपकी चोट लगी, पैर में पीड़ा या दर्द हो रही छात्रों, तो पैर में आप गोली नहीं खाते छात्रों, खाना आपको मुंह से है या आपके ब्लड के अंदर इंजेक्शन से कोई दवा को प्रवाह कराएंगे, चाहे वो ग्लूकोज के जरिए हो, बोतल के जरिए से हो छात्रों। तो समझ लीजिएगा कुल मिला के जो मुद्दा है, जो मामला है, जो इस तंत्र का, पूरे निकाय का जो तंत्र कहा गया छात्रों, इसलिए नहीं क्योंकि अकेला नहीं है, कई सारी चीज़ें मिलकर जब काम करती है तो उसे हम सिस्टम कहते हैं, और सिस्टमेटिक करें तो और भी अच्छी बात है। तो छात्रों यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात जो है, हमने आपसे बताया कि ये पूरा नेटवर्क है। नेटवर्क का मतलब ये सिस्टम है, तंत्र है जो पूरे शरीर के अंदर आप देख सकते हैं। इसका जो मुख्य कार्य है कोशिकाओं से अन्य अंगों तक, अंगों से कोशिकाओं तक। कोशिकाएं शरीर की सबसे छोटी कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई है, यह आप अच्छी तरीके से परिचित हैं। कहता है कि कोशिकाओं से रक्त, पोषक तत्व और हार्मोन्स, ऑक्सीजन, अन्य गैसों के प्रवाह के लिए जिम्मेदार है। यानी जो नेटवर्क है, जो blood circulatory system है छात्रों, उसका मुख्य कार्य बताना चाह रहा है कि वो ट्रांसपोर्ट के लिए जिम्मेदार है। ट्रांसपोर्ट जो होता है वो ब्लड से होगा और ब्लड को पूरे ट्रांसपोर्ट कराने के लिए, प्रवाह कराने के लिए, कंटिन्यूअस जो है बॉडी के अंदर मूवमेंट कराने के लिए जिम्मेदार जो तंत्र है, निकाय, उसे छात्रों हम लोग हृदय बोलते हैं या हम लोग blood circulatory system बोलते हैं। छात्रों आप देख सकते हैं कि पूरा नेटवर्क है, आपस में सारा जो है ब्लड की सप्लाई है, रुधिर का जो है पूरा उसमें देखा नेटवर्क फैला हुआ है, वेसल्स का, रुधिर वाहिकाओं का, जो कि आपका टॉप से लेकर बॉटम तक, ठीक है छात्रों, सबसे ऊपर की सतह से लेकर अंदरूनी सतहों तक विभिन्न प्रकार की जो है रक्तवाहिकाएं हैं जो कि रक्त को जो है पहुंचाने में मदद करती हैं। तो मुद्दा यह है कि छात्रों, जो हमारा रुधिर परिसंचरण तंत्र है, ये निकाय है, इसके अंदर कई सारे भाग हैं। हमने आपसे बताया कि तीन मुख्य भाग हैं। एक तो हृदय जो मुख्य आर्गन है, ठीक है, डोमिनेंट है। दूसरा हमारी रुधिर वाहिकाएं हैं जो तीन प्रकार की होती हैं खास, उनको भी हम लोग पढ़ेंगे। और चौथा जो अगला तीसरा जो कंपोनेंट होगा वो रुधिर है, वो जो हम लोग इसको आज लास्ट में पढ़ेंगे। यहाँ तक उम्मीद है कि आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। आगे यहाँ पे कह रहा वही बात कह रहा है जो हम आपको यहाँ बता रहे हैं। चीज़ों को गौर से सुनिए, लास्ट तक क्लास करिए, ठीक है। इसमें कहता है कि हृदय, रक्त और रक्त वाहिकाएं होती हैं, तीन कंपोनेंट हैं, heart, blood and blood vessel. छात्र, इनका होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हृदय जो है पंप करेगा किसके जरिए से? रुधिर को नलियों के जरिए से, ट्यूब्स के जरिए से। क्यों? सवाल छात्रों ये आता है कि दो प्रकार के रुधिर परिसंचरण तंत्र पाए जाते हैं। एक होता है खुला रुधिर परिसंचरण तंत्र और एक होता है छात्रों क्लोज्ड या बंद। कहते हैं कि कुछ ऐसे जीव हैं जैसे कि ह्यूमन है, जैसे कि हम लोग हैं छात्रों, जैसे अगर हम बात करें मैमल्स के बारे में, तो जो मैमल्स होते हैं, जो स्तनपायी होते हैं छात्रों, उनके अंदर जो रुधिर होता है वो क्लोज्ड ब्लड सर्कुलेशन में पाया जाता है, यानी रुधिर जो होता है वो रक्त वाहिनियों में बहता है, ब्लड वेसल्स में बहता है। कुछ ऐसे जीव हैं, छोटे छोटे इंसेक्ट हैं जैसे काकरोच, तिलचट्टा वगैरह छात्रों, उनके अंदर रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, वो भी खुला पाया जाता है, यानी किस प्रकार का, ओपन टाइप का, क्योंकि उनका जो ब्लड है वो किसी पर्टिकुलर स्पेसिफिक जो है हम ब्लड वेसल्स या ट्यूब से नहीं बहता। यानी कुल मिला के देखें तो वो एक मैकेनिज्म है जिसे हम बोलते हैं डिफ्यूजन। छात्रों पढ़ा भी होगा आपने, विसरण के द्वारा जो है वो रुधिर उनके शरीर में बहता है, इसलिए हम उसे कहते हैं खुला रुधिर परिसंचरण तंत्र। अगर आपसे पूछेगा हमारे शरीर में जो ब्लड सर्कुलेशन है, रुधिर परिसंचरण तंत्र जो हमारे शरीर में वो किस प्रकार का, तो आप कहेंगे छात्रों क्लोज है। काहे है वो आप बता देंगे कि हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के विभिन्न ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं, रक्तवाहिकाएं पाई जाती हैं, जिनसे कि होकर ब्लड पूरे बॉडी में। कहा यह जाता है छात्रों के अगर रुधिर वाहिनियों को जोड़ा जाए तो पृथ्वी को चार बार लपेटा जा सकता है। एक इंसान के अंदर इतना लंबा जो है क्या है, ब्लड का नेटवर्क है। ठीक है छात्रों, हमारी स्पीड पे छात्रों परेशान ना होइएगा, क्योंकि देखिए क्रैश कोर्स है, सारी चीज़ों को एक से सवा घंटे के अंदर कराना ये सारी चीज़ें संभव नहीं है। मशीन नहीं है, इंसान है छात्रों, ये बात ध्यान दीजिएगा। बहुत सारे छात्र कमेंट करते हैं कि सर स्पीड ज़्यादा है, कुछ कहते हैं सर स्पीड कम है, तो इस चीज़ों पर ध्यान न दें। हम आपसे एक बात फिर यही कहेंगे, पढ़ाई पर ध्यान दें, कंटेंट पर ध्यान दें। ठीक है छात्रों, ये ध्यान दीजिएगा। अकलमंद इंसान जो लेबोरियस जो स्टूडेंट होते हैं, पढ़ने वाले जो मेधावी छात्र होते हैं, वो अपने मुद्दे पर रहते हैं, अपने काम को ध्यान देते हैं और सीधा काम को अंजाम देते हुए सेलेक्शन पा लेते हैं छात्रों। ठीक है, क्योंकि रफ्तार इसलिए कि छात्रों कंटेंट ज़्यादा है, इसलिए हम थोड़ा सा ये आपको यूट्यूबिंग क्लास है, आप देख सकते हैं लाइव भी क्लासेस होती है, इससे थोड़ा फर्क पड़ता है। आगे कहता है कि छात्रों एक इंसान के अंदर, एक औसत इंसान के अंदर लगभग पाँच से छः लीटर रक्त पाया जाता है। ये बात आप सुनते चले आ रहे हैं और हम लोग ब्लड वाले में भी डिस्कशन करेंगे। ये आप देख सकते हैं छात्रों, दो प्रकार के आपको यहाँ पे नलियां नजर आ रही होंगी, एक आपको जो है नीली नजर आ रही है यहाँ पे ब्लू कलर की और दूसरी छात्रों रेड है। इसका मतलब साफ है कि हमारे शरीर में दो प्रकार का रुधिर पाया जाता है, एक होता है ऑक्सीजनेटेड ऑक्सीकृत और एक होता है डीऑक्सीजनेटेड यानी अनाक्सीकृत। यानी छात्रों एक जो लाल वाला है वो शुद्ध रक्त होता है जो हमारे शरीर के अंदरूनी भाग में पाया जाता है, ठीक है। और छात्रों जो आप बाहर की ओर देख रहे हैं यानी कि जो आप नीला देख रहे हैं छात्रों वो अशुद्ध रक्त है क्योंकि इसके अंदर ऑक्सीजन की काफ़ी ज़्यादा कमी है। तो इस पर हम चर्चा बाद में करेंगे छात्रों, अभी देखते हैं नेक्स्ट आगे हमारा जो रुधिर जो परिसंचरण तंत्र है, रक्त परिसंचरण तंत्र को छात्रों आज से तकरीबन 400 साल पहले एक महान वैज्ञानिक थे, उनका नाम था विलियम हार्वे। 1628 के तकरीबन जो है ये ईयर को लेकर कॉन्फ्लिक्ट मत करिएगा, झगड़ा वगैरह कई बार होता है क्योंकि उनकी जो है एक पैटर्न होती है, डेट होती है पैदाइश से लेकर उनकी डेथ के बीच का भी डेट दे देता है। कई बार उसमें होता है कि वो जो स्पेसिफिक रिसर्च खोज है वो एक जगह पर मिल जाती है डेट के हिसाब से। 1628 से किसी किताब में बदल जाए तो आप परेशान मत होंगे। विलियम हार्वे नाम के महान वैज्ञानिक जिन्होंने सिस्टमेटिक पूरा बताया कि हमारे शरीर के अंदर, मनुष्य के अंदर किस प्रकार रुधिर का परिसंचरण होता है और किन किन भाग उसके अंदर इंपॉर्टेंट अपना पार्टिसिपेशन या अपना योगदान वगैरह छात्रों देते हैं। उन्होंने प्राणीगत परिसंचरण का वर्णन किया, हृदय द्वारा शरीर के चारों रक्त कैसे पंप किया जाता है, ये बात थी जो इनका आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब आपको फोटो दे के पहचानने का तो एग्जाम में नहीं आएगा, सिर्फ इतना पूछा जा सकता है कि आपको मैच द फॉलोइंग में चार वैज्ञानिक, चार उनकी खोज, वो आपको मिलान करने को आ सकती है। या आपसे पूछा जा सकता है कि रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज करता कौन थे, तो आप बता सकते हैं विलियम हार्वे नाम के वैज्ञानिक। अगला छात्रों है परिसंचरण तंत्र के भाग। जो दूसरी बात हमारे सामने है वो है कि हमारा जो रुधिर परिसंचरण तंत्र है वो मुख्य किन घटक में बटा हुआ है, तो आप क्या कहेंगे, तीन मुख्य घटक हैं। पहला कहता है कि हृदय, जो कि केंद्रीय अंग है छात्रों। अंग आपको पता होगा विभिन्न प्रकार के शरीर में छात्रों अंग हैं, ठीक है। अंग का निर्माण ऊतकों से होता है और ऊतक का निर्माण छात्रों कोशिकाओं से होता है। आपने पढ़ा होगा कि शरीर की सबसे छोटी कार्यात्मक और संरचनात्मक जो इकाई होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, कोशिका। जब कोशिकाएं छात्रों आपस में मिलती हैं तो ऊतक बनते हैं, और ऊतक जब मिलते हैं तो अंग बनते हैं, जब अंग कई सारे मिलते हैं तो तंत्र बनता है, और तंत्र मिलते हैं तो छात्रों फिर शरीर का निर्माण होता है। तो हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के अंग हैं, लेकिन तीन मुख्य महत्वपूर्ण अंग हैं जिसमें ब्रेन, हार्ट और लंग्स, हमारे फेफड़े, हमारा हृदय और हमारे जो है ब्रेन, मस्तिष्क, ये तीन मुख्य अंग हैं। उसी प्रकार एक हमारा हृदय केंद्रीय अंग है जो पूरे शरीर में रक्त का प्रवाह कराता है या पंप कराना। यानी कि अगर हम बात करें तो परिसंचरण तंत्र में तो सबसे मुख्य भाग जो है जो पंपिंग सेट है, जो कि पंप कराएगा, प्रवाह कराएगा, प्रेशर होगा पूरे शरीर में रक्त को लेकर टॉप से लेकर बॉटम तक छात्रों रोए रोए तक आपके रुधिर को पहुंचाने के लिए एक प्रेशराइज्ड दबाव वाला रक्त चाहिए जो कि हृदय मुहैया कराएगा। रक्त वाहिकाएं जो दूसरा घटक है छात्रों, पहला यहाँ पे आपके सामने हृदय था, इसको भी हम लोग देखेंगे। दूसरा छात्रों रक्त वाहिकाएं, नलिकाएं, ट्यूब्स, वेसल्स, ब्लड वेसल्स जो पूरे शरीर में रक्त को ले जाने और लाने का काम करती हैं, वो भी तीन प्रकार की होंगी, उन्हें हम बाद में समझेंगे। लाने और ले जाने का काम।
जिसमें छात्रों अगर हम जो रुधिर वाहिनियां हैं वो भी तीन प्रकार की हैं। देखिए एक का नाम है धमनियां, जिसे हम अंग्रेजी में बोलते हैं आर्टरीज, लाल कलर की होती हैं, मोटी दीवारें होती हैं छात्रों, शरीर के हमारे अंदरूनी भागों में पाई जाती हैं और ख़ास तौर से इसके अंदर शुद्ध रक्त होता है। इनका मुख्य कार्य है हृदय से शरीर के समस्त भागों में रुधिर को पहुंचाना। यानी अगर हम बात करें कि रुधिर वाहिकाएं कितने प्रकार की, तो आप कहेंगे तीन प्रकार की। जो पहली है छात्र उसका नाम है धमनी, आर्टरीज बोलते हैं, मोटी दीवार, लाल रंग की दिखाई पड़ती है, प्रेशर वाला ब्लड होता है छात्रों। इनका मेन काम है ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय से दूर ले जाना, यानी कुल मिलाकर दो काम, हृदय से पूरे शरीर में रक्त का प्रवाह कराना, दूसरी चीज शुद्ध रक्त को, ठीक है। तीसरा दूसरा जो छात्रों है शिराएं, ये नीले रंग की होती हैं, मोटी दीवारें होती हैं, मतलब डायामीटर इनका ज़्यादा होता है, इनकी परिधि ज़्यादा बड़ी होती है छात्रों इनका देखा जाए, लेकिन इनके अंदर कोई खास प्रेशराइज्ड यानी दबाव वाला रक्त नहीं बहता है। इनका मेन काम है कि जो ऑक्सीजन रहित रुधिर को पूरे शरीर से कलेक्ट करना, यानी संग्रह का काम है इनका। पूरे शरीर से जो आपसे पूछा जाए कि इनमें से कौन सी रुधिर वाहिका है जो अशुद्ध रक्त का जो है शरीर से हृदय तक पहुंचाती है, तो आप क्या कहेंगे, शिराएं। इनको अंग्रेजी में छात्रों हम लोग वेन्स बोलते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है वेन्स। इनमें छोटी बड़ी बहुत सारी तम जो है क्वालिटीज़ हैं छात्रों, इनको भी आप डिटेल में पढ़िएगा। कैरी ऑक्सीजन प्योर, ठीक है, blood back to the heart, यानी कि वापस हृदय में पहुंचाने का काम है इनका। फिर आगे छात्रों हमारे शरीर के छोटे छोटे ऐसे ऐसे भाग हैं, ऐसे ऐसे बॉडी के पार्ट्स हैं छात्रों जहां पर बड़ी बड़ी सप्लाई नहीं जा सकती, छोटे छोटे से जो है अगर आप जैसे इस तरह से देखें कि बच्चों के जो खिलौने होते हैं या आपके हाथ की घड़ी है तो उनके जो छोटे छोटे जो पार्ट्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा स्मॉलेस्ट बने होते हैं, स्क्रू, उनके बैटरी सेल वगैरह। उसी तरह से शरीर में बहुत सारे ऐसे हमारी बॉडी के हिस्से हैं जहाँ पर देखा जाए कि बड़ी ब्लड वेसल्स की ज़रूरत नहीं है रुधिर वाहिकाओं का, तो वहाँ पे छोटी छोटी पतली पतली केश के बराबर बारीक रक्त वाहिकाओं की ज़रूरत पड़ती है छात्रों। इसके अंदर बोलते हैं हम लोग कैपिलरीज, हिंदी में बोलते हैं छात्रों इनको केशिका, ठीक है, केशिकाएं, केश का मतलब बाल बराबर, इनको याद रखिए। तो कुल मिला के अगर हम बात करें हृदय हो गया, हृदय के बाद रुधिर वाहिनियां हैं, और तीसरे जो कंपोनेंट पढ़ेंगे हम लोग वो रुधिर पढ़ेंगे, रक्त को लास्ट में। यहाँ आप देख सकते हैं छात्रों, एक तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नीला वाला नेटवर्क है, फिर वही बात है कि अशुद्ध रक्त का जो है आप नेटवर्क देख रहे हैं, यहाँ पे पूरा जाल क्रम देख रहे हैं, और जो लाल वाला आप देख रहे हैं छात्रों इसको आर्टेरियल सप्लाई, ठीक है, धमनी वाली रक्त वाहिकाएं हैं, और जो नीली वाली हैं सारी शिराएं हैं, ठीक है छात्रों। लास्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पे कैपिलरीज हैं, ये शरीर के सबसे जो अंत होते हैं जहाँ पर धमनी और शिराएं मिल जाती हैं वहाँ पर इनको कैपिलरीज नेटवर्क होता है, ठीक है छात्रों। दो तरह का हमारे अंदर नेटवर्क होता है, एक पल्मोनरी जो है और एक होता है छात्रों सिस्टमैटिक सर्कुलेशन, यानी कि शुद्ध रक्त वाला और एक अशुद्ध रक्त वाला। ये दो हमारे अंदर मुख्य क्या है, चैनल हैं।
आगे बात करते हैं छात्रों हृदय और उसकी संरचना। आखिर हृदय के बारे में कुछ सवाल आते हैं, पहली चीज़ तो समझना ज़रूरी है कि मानव शरीर में सबसे पहला बनने वाला अंग अगर कोई आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे हृदय है। हमारी छाती के अंदर अगर हम बात करें छात्रों, इसकी जो स्थिति है वो वो थोरेक्स में है, वक्ष गुहा में मध्य भाग में बिल्कुल नहीं पाया जाता है, मुख्यतः ये बाईं ओर पाया जाता है। वक्ष गुहा में, थोरेक्स कैविटी बोलते हैं इसको, ठीक है। हमारी वक्ष गुहा में मुख्यतः बाईं ओर पाया जाता है, इसका नहीं कुछ ज़्यादा हिस्सा हमारे लेफ्ट साइडेड होता है अगर देखा जाए, ठीक है, राइट साइड में ये कम होता है। बंद मुट्ठी की तरह से इसकी संरचना होती है, आकार जो है वो बंद मुट्ठी के तरीके से होता है, ठीक है छात्रों। ऐसा नहीं होता जैसे फिल्मी स्टाइल में आप लोगों ने देखा होगा, दिल का शेप बना रहता है, जैसे आजकल देख रहे हैं कि लोग जो है इस पर गाने हैं, कविताएं हैं, जो भी हैं, वो दिल है होगा छात्रों, लेकिन हृदय नहीं। हृदय का आकार आप बिल्कुल इस तरह का होगा जैसा आप यहाँ पे, ये तो खैर आपको जो है आंतरिक संरचना है छात्रों दिखाई जा रही है यहाँ पे, कि समझने के लिए आपके लिए काफ़ी आपके पास बुक्स होंगे, कंटेंट होगा, उसमें भी आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें हृदय की संरचना के बारे में तो छात्रों ये मुट्ठी की तरह से, बंद मुट्ठी की तरह से एक संरचना होता है। ये मांसपेशियों का बना एक छात्रों खोखला अंग है, हॉलो है। कार्य कारण क्या है, इसके अंदर चैम्बर्स पाए जाते हैं, चार चैम्बर्स होते हैं, क्योंकि अगर आप मनुष्य हैं, अगर आप स्तनपायी हैं, अगर आप मैमल्स हैं तो छात्रों चार चैम्बर्स होंगे। अगर आप मीन हैं, मछलियों में आते हैं तो दो चैम्बर्स पाए जाएंगे। अगर छात्रों उभयचर हैं, यानी आधा समय पानी पर आधे समय भूमि पर गुजारे, जैसे मेढक वगैरह, तो आपके अंदर तीन कोष्ठक पाए जाएंगे। अगर आप तिलचट्टा हो जाएं तो छात्रों क्या हो जाएगा, तेरह चैम्बर्स हो जाएंगे। या आप अपने पे मत लीजिएगा, कहने का मतलब यह है कि अगर आपसे पूछा जाए कि तेरह कोष्ठक किस जीव के अंदर पाए जाते हैं, थर्टीन चैम्बर्स, तो अब आपका आंसर होगा तिलचट्टा या काकरोच। छात्रों आपके घरों में मिल जाएगा, किसी घर में मिल जाएगा, ठीक है। या आपसे पूछा जाए कि दो कोष्ठकी हृदय यानी दो चैम्बर्स हार्ट किस में मिलेगा, तो फिश में, मछली वर्ग में मिलेगा छात्रों। मछली शार्क भी हो सकती है लेकिन व्हेल नहीं। व्हेल जो होती हैं छात्रों वो क्या होती है, मैमल्स होती हैं। डॉल्फिन जो होती है मैमल्स होती है, गाय जो है मैमल्स होती है, इन सब के अंदर बकरी मैमल्स होती है, स्तनपायी है छात्रों। इनके अंदर जो हृदय के जो चैम्बर्स होंगे वो चार कोष्ठक होंगे, मनुष्य के अंदर चार होंगे। उभयचर जो होते हैं जितने भी साथ छात्रों, अगर हम बात करें क्रोकोडाइल को छोड़कर जितने भी सरीसृप होते हैं उनमें तीन चैम्बर्स होते हैं। क्रोकोडाइल जो होता है वो अपवाद है छात्रों, सरीसृप में चार चैम्बर्स उसके अंदर पाए जाते हैं, इतनी बात ध्यान दीजिएगा। दो कोष्ठकी मछलियों में, तीन उभयचर और सरीसृप में रेंगने वाले जीवों में, रेप्टाइल्स में, और तेरह जो है आपको पता चल गया तिलचट्टे में, और चार जो है हम लोगों में। यहाँ पे उसी चीज़ को बताने की कोशिश करता है। हृदय एक मांसपेशी अंग है जो कि छाती की गुहा में फेफड़ों के ठीक बीच में स्थित होता है। ये वक्षी क्षेत्र में बाईं ओर थोड़ा सा स्थित होता है और ये पेरिकार्डियम से ढका होता है। ये एग्जाम में पूछा गया कि हृदय एक आवरण से सुरक्षित, आवरण से छात्रों ये कवर्ड रहता है, उसको हम पॉलीथीन को, मेम्ब्रेन को क्या कहते हैं, तो आप क्या कहेंगे छात्रों, पेरिकार्डियम। इसी तरह से ब्रेन भी कवर्ड रहता है, हमारा लंग्स भी कवर्ड रहते हैं, ठीक है। उसी तरह छात्रों एग्जाम में कहता है कि ये क्या है, मांसपेशियों का बना हुआ एक अंग है। ये भी ध्यान दीजिएगा, अंग है लेकिन मांसपेशियों का है, बोनलेस है, बोन नहीं है इसके अंदर, हड्डी वगैरह नहीं, फ्रैक्चर का कोई चांसेस नहीं।
चार चैम्बर्स पाए जाते हैं, चार कोष्ठक पाए जाते हैं, मुख्यतः बाईं ओर पाया जाता है मुट्ठी के तरह से, बंद मुट्ठी की तरह, और चारों तरफ भी छात्रों इसमें एक आवरण है जिसे हम पेरिकार्डियम कहते हैं। पेरी का मतलब होता है चारों ओर पेरिकार्डियम। आप यहाँ देख सकते हैं छात्रों इसके चार बड़े बड़े, एक जो आप देख रहे हैं छात्रों यहाँ वाला जिसको हम लोग दायां अलिंद बोलते हैं, राइट एट्रियम, ये बाईं तरफ है लेफ्ट एट्रियम। फिर उसी के नीचे दो निलय और दो अलिंद, दो ऊपर के जो चैम्बर्स होते हैं उनको अलिंद बोलते हैं, एट्रिया बोलते हैं, और दो जो है वेंट्रिकल या निलय बोलते हैं छात्रों। ध्यान दीजिए, बीच से एक दीवार होती है जो कि रुधिर को मिलने से रोकती है। यानी अगर हम बात करें कि ऊपर नीचे के जो चैम्बर्स हैं वो दोनों में एक तरह का ब्लड होता है, दोनों आपस में वाल्व के द्वारा कनेक्ट होते हैं। जैसे कि आप देखेंगे ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये वाले हिस्से से जुड़ा है, यानी कि अगर इसमें इम्प्योर ब्लड है दाईं तरफ में तो दाईं तरफ में इम्प्योर ही रहेगा, यानी दोनों ऊपर नीचे के चैम्बर में ब्लड समान रूप का होगा, समान प्रकृति का होगा, लेकिन बीच में एक वाल्व लगा होगा जो कि समय समय पर बंद होगा। इसी तरह बाएं चैम्बर्स में देखेंगे तो छात्रों दोनों तरफ रुधिर जो है एक प्रकार का होगा, दोनों ब्लड आपस में मिलेंगे, लेकिन बीच में एक वाल्व लगा होगा जिसे हम लोग माइट्रल वाल्व या हम लोग छात्रों ठीक है इसको हम लोग बाइकस्पिड भी बोलते हैं। ठीक है छात्रों, तो यहाँ ध्यान देने योग्य बात है कि दो चैम्बर्स नहीं बल्कि चार हैं, दो ऊपर और दो नीचे, दो अलिंद और दो निलय। ठीक है, लेकिन यह ध्यान दीजिएगा कि दाएं अलिंद दाएं निलय एक जैसे रुधिर को रखते हैं और बाएं अलिंद बाएं निलय एक जैसे रुधिर को रखते हैं। बीच में कंपार्टमेंट में एक सेप्टम, एक दीवार होती है जो कि रुधिर को मिलने नहीं देती है छात्रों। बस ध्यान दीजिएगा, इसके अंदर करीब पांच प्रकार के वाल्व पाए जाते हैं, नहीं चार होते हैं लेकिन संख्या इसकी पांच होती है, प्रकार चार होते हैं। इन पे भी हम लोग बात करेंगे, वाल्व वगैरह भी, भी आने वाले हैं। तो नेक्स्ट आगे दिखाते हैं छात्रों, आगे क्या है, कहता है ये बंद मुट्ठी के आकार का एक मांसपेशी अंग है जो शरीर के परिसंचरण पंप के रूप में कार्य करता है। हम आपको बता चुके छात्रों इसका मेन काम क्या है, शरीर में रुधिर का प्रवाह कराना। ना तो ये शुद्ध करता है, ना छात्रों को मिक्स कराने का काम है इसका। इसका सिर्फ और सिर्फ काम है रुधिर को लेना और रुधिर को भेज देना, रुधिर को लेना और भेज देना, शरीर में अशुद्ध रक्त को लेना और शुद्ध रक्त का प्रवाह करा देना। छात्रों ये बात ध्यान देने योग्य है। इसका और कोई खास काम नहीं है कि ये शुद्धिकरण में काम करता हो या ऑक्सीजन में लाता हो, इस तरह की कोई भी इससे काम आप इससे जोड़ नहीं सकते। आगे छात्रों कह रहा है ये वक्ष गुहा में फेफड़ों के मध्य और उरोष्ठ के उरोस्थि के पीछे स्थित होता है। उरोष्ठ का मतलब छात्रों होता है यहाँ पर एक चपटी हड्डी पाई जाती है स्टर्नम नाम की, सीने में एक बोन पाई जाती है, इसे ब्रेस्ट बोन या फ्लैट बोन बोलते हैं, इसी से पीछे अटैच होता है यहाँ पे ये। ठीक है छात्रों, आप देख सकते हैं इसकी संरचना। अब यहाँ पे थोड़ा रीजनिंग लगेगी छात्रों, ध्यान दीजिएगा। रीजनिंग कारण क्या है, जो दायां है वो बायां नहीं, जो बायां है वो दायां नहीं। कहने का मतलब ये आपका हृदय नहीं है, जो सामने खड़े हुए व्यक्ति का ये वाला हिस्सा दायां है, राइट है, और ये वाला क्या है छात्रों, लेफ्ट है, ये लेफ्ट है और ये वाला राइट है, ध्यान दीजिएगा।
उधर का हिस्सा दायां है। अगर आप देखेंगे तो आपको ये दायां लगेगा और ये बायां लगेगा। थोड़ा सा यहाँ पे लेटरल इन्वर्जन आएगा, जैसे कि आपने मिरर के केस में देखा है, दर्पण में आपका दायां उधर बायां हो जाता है और बायां वाला दायां दिखाई देता है, उसी तरीके से यहाँ पे है। तो ये बता रहा है कि मुख्यतः बाईं ओर बंद मुट्ठी का आकार में संरचना है, मांसपेशी का बना हुआ है, खोखला है, चार चैम्बर्स पाए जाते हैं छात्रों इसके अंदर, दो अलिंद और दो निलय। इसका काम क्या है? रुधिर का सिर्फ पंप करना और कुछ नहीं करना। इसकी स्थिति क्या है? उरोष्टि यानी स्टर्नम बोन से ये अटैच होता है, नीचे उसी के चिपका रहता है, यानी फ्लैट बोन स्टर्नम बोन। हृदय की आंतरिक संरचना, सबसे पहली बात तो ये है कि हृदय की आंतरिक संरचना के अंदर आप देखा जाए तो छात्रों कुछ खास चीज़ें आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं। पहला है कि हृदय के जो कक्ष के बारे में हम बात कर चुके हैं अर्लियर, पहले ही बता चुके हैं, चार चेम्बर्स पाए जाते हैं, दो अलिंद दो निलय पाए जाते हैं। ये भी आप समझ रहे हैं छात्रों, यहाँ देख लीजिएगा, ये यहाँ पे लिखा हुआ है अलिंद, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ राइट एट्रियम, ये एट्रियम का मतलब होता है अलिंद, एक ये है दायां, और ये छात्रों यहाँ पे देखिए लिखा है लेफ्ट एट्रियम बायां अलिंद। ये देखेंगे छात्रों राइट वेंट्रिकल, अभी हमने आपसे बताया ये नीचे का निलय है, और ये इधर देखिए छात्रों यहाँ पे जो है निलय बायां तरफ का, दो अलिंद दो निलय हैं छात्रों, दोनों एक अलिंद एक निलय दाईं तरफ, एक अलिंद एक निलय बाईं तरफ, दोनों आपस में अटैच होते हैं। बीच में यहाँ पर वाल्व लगा होता है जिसे लिखा है ट्राइकस्पिड वाल्व, और यहाँ लिखा है छात्रों माइट्रल वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व बोलते हैं। दो वाल्व लगे हैं जो कि समय पर अभी हम आपको दिखाएंगे खुलते बंद हैं। एक दिशा में रुधिर का प्रवाह कराने में इनका बहुत बड़ा योगदान होता है। यानी आपने साइकिल में देखा होगा जो हवा भरी जाती है वो जाने वाली वापस हवा वाल्व के द्वारा नहीं आती। इसी तरह से जो रुधिर अलिंद में है छात्रों, निलय में जाने पर वापस नहीं लौटता, जो निलय का रुधिर है वो अलिंद में वापस नहीं आता, ये एक दिशा मार्ग में खुलते हैं। तो दो अलिंद दो निलय, चार चैम्बर्स पाए जाते हैं, चार कोष्टक पाए जाते हैं। ये आप देख सकते हैं शरीर के अंदर छात्रों, शरीर की सबसे बड़ी जो है रुधिर वाहिका है जिसे हम एओर्टा या महाधमनी बोलते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये भी एग्जाम में पूछी गई है कि शरीर की सबसे बड़ी जो है धमनी कौन सी है, तो आप कहेंगे एओर्टा है, महाधमनी है। ये पूरे शरीर में जो है क्या करती है, रुधिर को शुद्ध रक्त का प्रवाह कराती है। पल्मोनरी वाल्व होते हैं इन चार पर, आप इनको बाद में हम लोग बात करेंगे। यहाँ दूसरा कह रहा है हृदय में चार कक्ष है छात्रों। एट्रिया का मतलब अलिंद होता है हिंदी में, ऊपरी दो कक्ष है अलिंद, दो निचले कक्ष हैं निलय बोलते हैं। दायां अलिंद ऊपर और निचले वेना कावा के माध्यम से शरीर से ऑक्सीजन रहित ब्लड को प्राप्त करता है। यानी जो दायां अलिंद है ये वाला छात्रों, ये क्या करता है यहाँ से, ये ये देख रहे हैं आप लोग यहाँ और यहाँ से, इन दो से क्या करता है ये अलिंद जो है ब्लड को रिसीव करता है, वो भी कैसा, ब्लड के बिना, यानी ऑक्सीजन के बिना, यानी कि आप कह सकता है इसको डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, अनाक्सीकृत रक्त को। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अलिंद का, दायां अलिंद का काम है शरीर से समस्त पूरे शरीर से ऑक्सीजन रहित रुधिर को कलेक्ट करना, फिर दाएं निलय में भेजना, और दाएं निलय से रुधिर जाता है फेफड़ों में, और फेफड़ों से शुद्ध होकर आता है छात्रों। फिर यहाँ देखिए पल्मोनरी वेन से यहाँ आ जाएगा, इसके अंदर बाएं अलिंद में आने के बाद फिर उसको बाएं निलय से, और बाएं निलय से छात्रों फिर एओर्टा महाधमनी से इसको शरीर में पहुंचाने की कोशिश की जाती है। अगला आपके सामने है हृदय के अंदर छात्रों कुछ वाल्व हैं, पांच प्रकार के नहीं बल्कि चार प्रकार के, कुल पांच वाल्व पाए जाते हैं। ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। वाल्व का काम क्या है हमने आपसे बता दिया। आपके घरों में भी टुल्लू पंप के आगे भी आपने देखा होगा, समरसीबल पंप के आगे एक चेक वाल्व लगा रहता है, गेट वाल्व, चेक वाल्व जो भी बोलिए, वो काम क्या करता है कि जो पानी को एक दिशा में लाने की कोशिश करता है, वापस पानी उससे लौटता नहीं है। ठीक है, यहाँ पे आप देखिएगा जो एग्जाम में पूछे जाते हैं छात्रों वो ये है कि जो हमारे पांच वाल्व हैं और चार प्रकार के हैं, क्योंकि जो आपके चार वाल्व हैं तो चार प्रकार के हो गए, लेकिन जो पांचवा है छात्रों वो दो प्रकार, दो ही वाल्व होते हैं जो आपको दिखाई पड़ेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं छात्रों एक वाल्व है जिसका नाम है एओर्टिक। जो एओर्टा है महाधमनी, सब शरीर की सबसे बड़ी जो रुधिर वाहिनी वाहिका है, नली है, ट्यूब है, उसमें लगा होता है, इसको बोलते हैं एओर्टिक वाल्व। पल्मोनरी वाल्व जो होते हैं छात्रों ये दो होते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं छात्रों पल्मोनरी वाल्व लगे होते हैं, ये पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन के अंदर मिलेंगे। ये आपको ध्यान दीजिए पल्मोनरी वाल्व होते हैं, सेमिलूनर वाल्व भी बोलते हैं इनको। छात्रों अगला है माइट्रल वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व। ये बाईं तरफ आपके हृदय के बाईं ओर यानी कि अलिंद और निलय के बीच में पाया जाता है, बाएं कस्पिड या इसको माइट्रल वाल्व बोलते हैं। ये छात्रों ट्राइकस्पिड जो वाल्व आपका दिख रहा है यह आपके दाईं तरफ पाया जाता है, दाएं अलिंद और दाएं निलय के मध्य में। तो याद रखिए छात्रों एक हो गया ट्राइकस्पिड, एक हो गया बाइकस्पिड, एक हो गया एओर्टिक, तीन वाल्व, दो सेमिल्यूनर वाल्व या पल्मोनरी वाल्व हो गए। टोटल कितने हो गए? पांच। चार प्रकार के कुल पांच वाल्व पाए जाते हैं क्योंकि पल्मोनरी आपके दो होते हैं। ठीक है छात्रों, तो एओर्टिक, माइट्रल, ट्राइकस्पिड, ये वाल्व जरूर याद रखिएगा। इसका काम क्या है? रुधिर के अंदर एक दिशा में रक्त का छात्रों प्रवाह कराना, ये इसका सबसे बड़ा काम है। आगे कहता है छात्रों फिर आपको अंदर की हृदय को चलाने के लिए नेचर ने पेस मेकर लगाया है, नेचुरल। नेचुरल पेस मेकर का मतलब होता है छात्रों एक हमारे शरीर में गांठ पाई जाती है हृदय के अंदर, एक गांठ का नाम है एस ए नोड और एक का नाम है ए वी नोड। जो ऐसे नोड होता है साइनो ऑरिकुलर नोड बोलते हैं उसको, ठीक है, वहीं से सच, हृदय के अंदर कंपन की शुरुआत होती है। जो हमारा हृदय सिकुड़ता और फैलता है छात्रों, उसके लिए एक इलेक्ट्रिक इंपल्स की ज़रूरत है, करंट की या झटके की ज़रूरत है। वो झटका कहाँ से मिलता है? पेसमेकर से मिलता है। एक पेसमेकर आपको बाद में भी लगाया जा सकता है जब ज़रूरत पड़ती है, जब ये आपके नेचुरल वाले ख़राब हो जाएं। तो हृदय के दाएं अलिंद में छात्रों गांठ पाई जाती है जिसे हम लोग बोलते हैं साइनो एट्रियल नोड। नोड का मतलब होता है गांठ।
तो कहता है हृदय को गतिविधि को चलाए रखने के लिए ऐसे नोड और एवी नोड का होना जरूरी है। हृदय का पेसमेकर सेंट्रल ऐसे नोड है जो ऊपरी महाशिरा के छिद्र के पास दाएं अलिंद में ऊपरी हिस्से में स्थित होता है। ऐसे नोड विद्युत आवेग उत्पन्न करता है। छात्रों अगर ये ना पैदा करे तो इंसान मर जाएगा, तुरंत डेथ हो जाएगी छात्रों। इसी के अंदर इतना इम्पल्स रहता है कि हमारे हृदय की मांसपेशियां सिकुड़ती और फैलती हैं, जिससे यह काम रात दिन चल रहा है छात्रों। सौ साल जिएंगे, सौ साल चलेगा। जिम्मेदार है जो प्रत्येक हृदय की धड़कन को शुरू करता है और हृदय के लय को नियंत्रित भी करता है, यानी जो रिदम है हार्ट का छात्रों देख रहे हैं आप लोग, उसको नियंत्रित करना का भी किसका काम है छात्रों, इसी का काम है। इसे हम नेचुरल पेसमेकर भी बोलते हैं, प्राकृतिक पेसमेकर ऐसे नोड को। इसी का साथ देने के लिए छात्रों एवी नोड भी होता है जिसका साथ देता है। यह हृदय की धड़कन की गति निर्धारित करके हृदय के प्राकृतिक पेसमेकर के रूप में कार्य करता है। आमतौर पर आराम समय लगभग साठ से सौ बीट प्रति मिनट। अब छात्रों ये जो आपको दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे जो दिखा रहे हैं हम, ये आर्टिफिशियल पेसमेकर है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये जो आपको दिखाई पड़ रहा है सर छात्रों, ये आर्टिफिशियल पेसमेकर है। आर्टिफिशियल, ध्यान दीजिएगा, यह आर्टिफिशियल पेसमेकर है। कृत्रिम पेसमेकर की जरूरत पड़ती है तब जब आपका जो नेचुरल ऐसे नोड काम नहीं करता प्रॉपर, तब आर्टिफिशियली जो है यहाँ पे लगाया जाता है एक्सटर्नल और इंटरनल फॉर्म में। ये ये आपकी बोन है, यहाँ पे क्लाविकल जानते होंगे हंसुली के ऊपर यहाँ पे लगाया जाता है, या इंटरनल पसलियों के बीच में। एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस नहीं बल्कि एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है, इसके अंदर लिथियम आयन की बैटरी होती है। लगभग दस साल ये काम करता है। इसके अंदर इलेक्ट्रोड्स होते हैं, ये देखिए आपकी हार्ट के अंदर इसको पहुंचा दिया जाता है। जो इलेक्ट्रिक इम्पल्स यानी जो आपके विद्युत आवेगों की कमी आती है, मान लीजिए सपोज करिए घर में वोल्टेज कम आ रहा है तो पंखा धीमा चलेगा, तो जब धीमा चलेगा तो आपको हवा भी नहीं लगेगी। वही तरह से अगर आपसे बात करा जाए कि आपका हृदय के अंदर इलेक्ट्रिक इम्पल्स कम आने लगे तो फिर क्या होगा, आपको थोड़ा सपोर्ट चाहिए। सपोर्ट के लिए आप जैसे पंखे के अंदर कंडेंसर लगाते हैं, उसी तरीके से छात्रों आर्टिफिशियल पेसमेकर लगाते हैं। काम इसका वही है कि लगभग साठ से सौ बीट प्रति मिनट जो है पैदा कराना छात्रों, ये इसका काम है। एक आर्टिफिशियल पेसमेकर बोलते हैं, और एक था आर्टिफिशियल जो होता है, जो नेचुरल होता है, उसे हम ऐसे नोड बोलते हैं। छात्रों ये जो इमेज आप देख रहे हैं जो अगली आई है, इसके अंदर आप देखिएगा कि आपको पूरा एक नेटवर्क दिखा रहा हाफ हाफ। ऊपर आपके सामने दो बातें यहाँ लिखी हैं, एक देख रहे हैं छात्रों पल्मोनरी सर्कुलेशन और एक लिखा है सिस्टमेटिक सर्कुलेशन। पल्मोनरी का माने होता है फेफड़ा, या हिंदी में बोलते हैं फुफ्फुस। क्या होता है कि छात्रों जो अशुद्ध रक्त होता है हमारे शरीर के अंदर, किडनी वगैरह से फिल्टर होकर, ठीक है, हार्ट से हमारे लीवर से होते हुए हृदय में पहुंचता है। तो हृदय में जब पहुंचता है छात्रों, तो अशुद्ध का मतलब ये नहीं कि उसके अंदर गंदगी है, उसके अंदर वो छाप साफ हो चुका है, छन चुका है, लेकिन इसमें ऑक्सीजन नहीं है सिर्फ। तो ऑक्सीजन मिलाने के लिए हमारे फुफ्फुस यानी फेफड़े तक उसको पहुंचाया जाता है, उसको डीऑक्सीजनेटेड बोलते हैं। तो छात्रों जो हृदय से फेफड़ों तक जो ब्लड जाता है, फिर शुद्ध होकर फिर हार्ट में आता है। हृदय में जब ऑक्सीजन उसमें मिल जाती है तो वो डार्क ब्राइट रेड हो जाता है। तो छात्रों अगर हम कहा जाए तो इस सर्कुलेशन को हम लोग बोलते हैं, इस परिसंचरण को बोलते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन।
यानी हमारे शरीर में दो प्रकार के परिसंचरण हो रहे हैं, एक का नाम है सिस्टमैटिक, ठीक है, क्रमागत, और एक छात्रों है जिसको बोलते हैं फुफ्फुसीय, यानी हमारे जो है हृदय से अशुद्ध रक्त निकलकर फेफड़ों तक जाता है, वहां पर ऑक्सीजन मिला के शुद्ध कर दिया जाता है, फिर वो हृदय में आ जाता है। देखिए ये आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा, ये गया और जाने के बाद शुद्ध होकर यहाँ आ गया। इस वाले हिस्से को हम लोग पल्मोनरी सर्कुलेशन कहेंगे। फिर कहता है जो अशुद्ध रक्त शरीर से निकलकर हमारे हृदय में आता है और हृदय से शुद्ध रक्त फिर से शरीर में चला जाता है, इसको बोलते हैं सिस्टमेटिक सर्कुलेशन। तो हमारे शरीर में छात्रों अगर देखा जाए तो दो प्रकार के सर्कुलेशन लगभग पाए जाते हैं। तो ये इतनी बात आपको लगभग यहाँ पे समझ में आ गई होगी छात्रों। आगे हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे महत्वपूर्ण आंकड़े। अब आप देख सकते हैं, आपको ये एक इमेज दिखाई पड़ रही होगी। हमारे शरीर के अंदर छात्रों जब दो अलिंद ऊपर के सिकुड़ते हैं तब तक निलय फैल जाते हैं। जब निलय छात्रों सिकुड़ते हैं तो ऊपर के अलिंद फैल जाते हैं, यानी चारों आपके जो है कोष्ठक एक साथ फैल सिकुड़ नहीं सकते, होगा कोलैप्स कर जाएगा, इंसान की मौत हो चुकी होगी यानी डेथ हो जाएगी। ये जब तक ये भरते हैं दोनों अलिंद नीचे वाले, दोनों निलय भरते हैं तब तक अलिंद खाली हो जाते हैं। अलिंद जब तक भरते हैं छात्रों तब तक निलय जो है खाली हो जाते हैं, यानी ऊपर का रक्त तो नीचे भेजा जाता है, नीचे का ब्लड जो है एक तरफ शरीर में भेज दिया जाता है और एक तरफ से जो है आपके लंग्स में शुद्ध होने के लिए भेज दिया जाता है। ये यहाँ पे देखिए वाल्व लगा है छात्रों, ये आपको दिखाई पड़ रहा है, ये खुल रहा और बंद हो रहा है, इसी को बोलते हैं छात्रों ट्राइकस्पिड वाल्व। आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए वाल्व लगे हुए हैं यहाँ पे जो खुल रहे हैं और बंद हो रहे हैं। इसी वाल्व से क्या होता है, ब्लड ऊपर वाला नीचे जाता है और नीचे से ब्लड फिर वापस नहीं जाता। बीच में एक दीवार होती है छात्रों, और हल्के आप देख सकते हैं ये जो व्हाइट कलर की जो नर्व सप्लाई देख रहे हैं, कार्डी टेंडनी वगैरह बोलते हैं हम लोग यहाँ पे, जो कि बंडल ऑफ हिस वगैरह आपने पढ़ा होगा, पूरे शरीर के अंदर हृदय के इम्पल्सेस को, संचार को ले जाने में मदद करते हैं। हृदय गति के बारे में जो बात करते हैं हम लोग, अक्सर सवाल आता है कि एक वयस्क मनुष्य के अंदर सामान्यतः हृदय दर क्या होनी चाहिए। इंसान छात्रों जब पैदा होता है तो उस वक्त हृदय दर काफ़ी ज़्यादा होती है, फिर धीमे धीमे करके नियंत्रण में आ जाती है, लगभग बहत्तर से छिहत्तर प्रति मिनट के करीब होती है, साठ से सौ के बीच में हो सकती है। लेकिन इसके बीच में अगर हम सही माने तो छात्रों बहत्तर आपने अक्सर किताबों में पढ़ा होगा कि बहत्तर जो है प्रति मिनट होना चाहिए लगभग आपका सामान्यतः हार्ट रेट होना चाहिए। आराम करते वक्त, सोते समय, रेस्ट करते समय, अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो सिचुएशंस पर डिपेंड करता है उस वक्त आपके कि हार्ट रेट में बदलाव हो सकता है, बीमारी में अलग हो सकता है। नॉर्मली इंसान एक जब सोता है तो उसकी जो हार्ट रेट होती है छात्रों लगभग वो साठ से सौ या हम बात करें तो बहत्तर के लगभग करीब होना चाहिए, बहत्तर या सत्तर से पचहत्तर के बीच में होनी चाहिए छात्रों नॉर्मली। एथलीटों या उच्च हृदय संबंधी फिटनेस वाले व्यक्तियों की आराम की जो हृदय दर कम हो सकती है, अक्सर साठ बीपीएम से नीचे होती है। ठीक है छात्रों, यहाँ ध्यान दीजिएगा, उनकी ज़्यादा नहीं बल्कि उनकी जब रेस्ट करते हैं तो कम ही रहती है, ये माना गया है। ठीक है, क्योंकि वो फिटफाट हैं, एथलीट्स हैं, उनको कोई खास ज़्यादा, क्योंकि ब्लड पूरी तरह से जब वो एक्सरसाइज करते हैं तो पूरे शरीर के अंदर पंप होता है नॉर्मली, उस वक्त हार्ट रेट उनकी काफ़ी ज़्यादा चली जाती है। जब वो रेस्ट फेज में जाते हैं तो उनका हार्ट बिल्कुल रिलैक्स फील करता है, तो नॉर्मली हार्ट रेट उनकी कम आ जाती है छात्रों।
आगे अगर हम बात करें व्यायाम, तनाव, बीमारी के दौरान ही कुछ दवाओं को उत्तेजक पदार्थों की प्रतिक्रिया में हृदय गति बढ़ जाती है। सपोज करिए आपको कई बार देखा होगा गैस बन जाती है, उस वक्त भी हार्ट रेट आपकी तेज चलती है। कभी आप घबरा जाते हैं, आप डर जाते हैं, उस वक्त हार्ट रेट तेज चलती है। छात्रों आपको जूड़ी कपकपी या बुखार हो तब भी आपकी हार्ट रेट क्या होगी, काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी और काफ़ी ज़्यादा आपके वीकनेस पे, फ्लूइड लॉस होने पर, कोई बीमारी है उसकी वजह से भी हार्ट रेट आपकी काफ़ी छात्रों बढ़ सकती है। ये डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन, आपकी घटना, आपके किस क्रम में सारी समस्याएं पैदा हो रही हैं। अगला है छात्रों यहाँ पे अब हम लोग बात करेंगे ब्लड प्रेशर। हम रुधिर दाब के बारे में बात कर रहे हैं। सामान्यतः जो है जैसे आप पढ़ते चले आ रहे हैं ब्लड प्रेशर को बीपी, क्योंकि प्रेशर आपने पढ़ा होगा भौतिक विज्ञान में कि pressure is equal to force upon area होता है, यानी दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल होता है। छात्रा दाब की जो मात्रक होता है वो पास्कल होता है, जनरली आप जानते होंगे पास्कल या न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर। लेकिन अगर हम बात करें छात्रों जो हमारा रुधिर है जो रक्त वाहिनियों में बहता है छात्रों, तो वो क्या करता है, दबाव डालता है रक्त वाहिकाओं की दीवार पर, यानी दीवार पर उनकी इंटरनल जो जो आपकी वॉल होती है, जो पाइप होते हैं जो हमारे ब्लड को ले जाते हैं छात्रों, उसके अंदर जो ब्लड के द्वारा जो फोर्स एक्सर्टेड किया जाता है यानी लगाया जाता है प्रति क्षेत्रफल पर, उसे हम कहते हैं दाब, या हम कहते हैं रुधिर दाब, या क्योंकि रुधिर के द्वारा है, क्योंकि आपने एयर प्रेशर पढ़ा होगा, हाइड्रोलिक प्रेशर पढ़ा होगा, ठीक है, वाटर प्रेशर पढ़ा होगा आपने छात्रों। यहाँ पे हम बात जो कर रहे हैं प्रेशर की वो है छात्रों ब्लड प्रेशर, यानी B dot P. Blood pressure जो सामान्यतः माना गया, आपने दो रीडिंग देखी होंगी, अक्सर आपको मिल जाएगी, अक्सर आपको रीडिंग मिलेंगी। एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें हम लोग ब्लड प्रेशर नापते हैं, उसमें मरकरी भरा होता है छात्रों, यहाँ पे आप देख सकते हैं पारा भरा होता है मिलीमीटर में, साथ में एक स्केल होती है जो कि वो बताती है हमारे दो तरह के दाब को बताती है, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, यानी अपर लिमिट और लोअर लिमिट, उस पर भी हम बात करेंगे। रक्तचाप रक्त वाहिकाओं की दीवारों के विरुद्ध रक्त प्रवाह द्वारा लगाया गया बल है। अगर आपका प्रेशर ज्यादा है, इसका मतलब कई हो सकते हैं कि जो दीवार है यानी कि जो एरिया है वो कम हो गया है, जाहिर सी बात है पानी के पाइप को आप दबा देंगे तो प्रेशर बढ़ जाएगा, या तो छात्रों अगर प्रेशर गिरा है तो आपका जो ब्लड वेसल्स हैं, रुधिर वाहिकाएं हैं, वो चौड़ी हो गई, तो प्रेशर क्या हो जाएगा, जाहिर सी बात है गिर जाएगा, क्योंकि pressure equal to force upon area होता है। रक्तचाप रक्त वाहिकाओं की दीवारों के विरुद्ध रक्त प्रवाह द्वारा लगाया गया बल है, यानी P बराबर F अपॉन A। इसे पारे के मिलीमीटर में नापा जाता है, Hg में, एम एम एच जी। ये बात ध्यान दीजिएगा, एम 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 का मतलब होता है मिलीमीटर और Hg का मतलब होता है छात्रों पारा, क्योंकि पारा भरा जाता है ज़्यादातर पाठ्यक्रम के लिए। ये बात हम लोग कई क्लासेस में कर चुके हैं ऑलरेडी, आपने देखा होगा। M M H G, H G का मतलब होता है मर्क्यूरी या हाइड्रागेरियम बोलते हैं इसको, पारा भी बोलते हैं, ठीक है छात्रों। आपने देखा होगा अक्सर बीपी जो है आपको 120 अपॉन एट्टी लिखा हुआ मिलेगा, कभी भी 120 बटे आपने देखा होगा 80 एम एम एच जी लिखा होगा। 120 ये अपर लिमिट है, इसको हम छात्रों कहते हैं सिस्टोलिक प्रेशर, यानी ये ज़्यादा वाला प्रेशर जो होता है, हार्ट जब सिकुड़ता है सिस्टोलिक प्रेशर, ठीक है, तो 120 मिलीमीटर एच जी होता है। यहाँ लिखा हुआ है, इसमें दो मान होते हैं, सिस्टोलिक दबाव जब हृदय सिकुड़ने पर दबाव डालता है तो उस वक्त हमारा जो मिलीमीटर एच जी पर 120 कॉलम पर प्रेशर बढ़ता है हार्ट का, हार्ट के ऊपर यानी कि ब्लड का। दूसरा कह रहा है डायस्टोलिक प्रेशर छात्रों जो 80 लिखा है ये कम वाला है, जब हमारा हार्ट शिथिल पड़ जाता है, हृदय आराम करने पर या फैल जाता है जब हार्ट, तब उस वक्त हमारा हार्ट जो है रिलैक्स करता है तो 80 मिलीमीटर। दोनों में लगभग अंतर 40 का है, ये बना रहना चाहिए। अब जो छात्रों मान्यता है, जो अब जो दुनिया के अंदर तेज़ी, तनाव, टेंशन, टेक्नोलॉजी, तमाम चीज़ें आप देख ही रहे हैं, इंसान कितना ज़्यादा परेशान रह रहा है। छोटा सा बच्चा से लेकर बच्चा पैदा हुआ है, खेलने कूदने की उम्र होती थी पहले, आपने देखा गांव के अंदर अपना कहीं निमकोली बिन रहे हैं, कहीं दौड़ रहे हैं, कहीं है ना, कहीं टायर से खेल रहे हैं, कहीं ग्रुप में खेल रहे हैं, आइस पाइस खेल रहे हैं, है ना, चोर सिपाही खेल रहे हैं। लेकिन अब क्या है, अब तो मोबाइल, बच्चा पैदा हुआ तुरंत उठा मोबाइल पकड़ा दिया, बच्चा उसी टाइम तनाव में आ गया, तनाव वहीं से शुरुआत हो गई बच्चा उसकी। क्यों? आप देख रहे हैं वो हर वक्त अपने एंग्जाइटी में चला जा रहा, हर इंसान परेशान है, कोई पढ़ाई से कोई जॉब से छात्रों, अभी पढ़ाई की टेंशन, फिर उसके बाद नौकरी की टेंशन छात्रों, शादी ब्याह की टेंशन, उसके बाद फिर परिवार की टेंशन, ये पूरी ज़िंदगी लगा रहेगा, तनाव बढ़ता जा रहा है इंसान पर। आप समझ रहे हैं, लोग उसके कम करने की जो है चीज़ को कम ढूंढ रहे हैं, तलाश कर रहे हैं, उसको और बढ़ाने के लिए छात्रों क्या है कोशिशें ज़्यादा हो रही हैं, यानी कि इंसान उस पर रियलाइज़ नहीं कर रहा कि उससे हमें कैसे बचा जा सके छात्रों। तो हम यहाँ पर नहीं बात करेंगे, मामला टॉपिक लंबा खिंच जाएगा, उसके बाद कई छात्र परेशान हो जाएंगे फिर, है ना। तो इसलिए हम आपको इतना बता दें क्योंकि ये इस पर असर डाल रहा है आपकी ज़िंदगी के ऊपर, हमारी ज़िंदगी पर, क्योंकि तनाव जो है छात्रों अच्छी चीज़ नहीं है। हर वक्त ब्लड प्रेशर बढ़ा रहना उम्र को घटा भी सकता है छात्रों, हमारे हृदय की सेहत को ख़राब भी कर सकता है। अक्सर आपने सुना है कि लोग हार्ट अटैक से मरे जा रहे हैं, लोग एंग्जाइटी, ब्लड प्रेशर हाई रहता था उनके, तमाम तरह की चीज़ें हैं ना, आपने देखा होगा छात्रों। तो यहाँ पे जो बात कर रहा है कि ब्लड प्रेशर अगर हम करंट सिनेरियो में देखें तो डॉक्टर्स का ये मानना है कि ऊपर की जो लिमिट है वो 120 की जगह नॉर्मल जो माना गया है एडल्ट के अंदर वो 130 कर लिया गया है, और जो निचली जो वैल्यू है वो नॉर्मल जो है लगभग वो 90 मानी गई, यानी डायस्टोल 90 और सिस्टोल को 130 कहा गया है। अभी अब बुक्स के अंदर आपको वही 180, 120 बटे अस्सी मिलेगा, ठीक है। लेकिन छात्रों अब यह है कि अपडेटेड जो नॉलेज आएगा अब अपकमिंग में वो 130 बटे नब्बे के लिए कहा गया। क्यों? सामान्यतः क्योंकि इंसान के हमने आपसे बताया कि प्रेशराइज लाइफ जी रहा है, टेंशन में रह रहा, तो नॉर्मली अगर देखें तो उसका हर वक्त प्रेशर जो है 120 नहीं बल्कि 130 अपॉन 90 बना रह रहा, तो इसलिए। लेकिन छात्रों जैसे ही घंटी बज जाएगी आपके ऊपर अलार्म, जैसे आप अगर नौजवान हैं, आपका बीपी अगर 140 बटे सौ हो जाता है, इसका मामला ठीक नहीं है, ये उच्च रक्तदाब की शुरुआत है।
संभल जाइए, सुधर जाइए, कोई ऐसा काम ना करे जिससे कि आपका बीपी बढ़े, क्योंकि बीपी बढ़ने के बहुत सारे कारण हैं, इस पर एक लंबी चर्चा हो सकती है। छात्रों बस इतना ध्यान दीजिए कि हमारा ब्लड प्रेशर को नापने वाली जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो दो प्रकार के, डिजिटल और क्लासिकल। उसे हम बीपी इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं, बीपी उपकरण बोलते हैं, या हम लोग लंबा सा नाम है उसका नाम है स्फिग्मोमैनोमीटर। ये आपके सामने छात्रों डिजिटल देख रहे हैं आप, ये मिलीमीटर में कॉलम है, डिजिटल आ गया। पहले पारे वाला या हवा भरने वाला, डॉक्टर साहब हवा भरते, उसको बोलते थे हम लोग क्लासिकल वाला। स्फिग्मोमैनोमीटर रक्तचाप मापने का एक उपकरण है जो एग्जाम में पूछा जाता है। वयस्कों के लिए सामान्य रक्तचाप आमतौर पर 120/80 है, जो हम बता रहे थे अभी आपसे। रक्तचाप उम्र, लिंग, गतिविधि स्तर, समग्र स्वास्थ्य जैसे कारकों के आधार पर भिन्न हो सकता है। कोई बीमार है, कोई गरीब है, कोई अमीर है, कोई छोटा है, कोई बड़ा है, आप अलग अलग। रिक्शे वाले को देखो तनाव उसके पास भी ऐसा नहीं है, पैसे वाले के पास भी तनाव है, लेकिन उसके पास पैसे वाले के पास पैसे वाले वाला बराबर तनाव है और गरीब के पास गरीब वाला तनाव है। अब गरीब वाले के पास देखे हो कि भले एक बार थकान से नींद आ जाएगी, लेकिन अमीर के पास पैसा भी है लेकिन सुकून नहीं जिंदगी, कहो उसकी नींद ना आए, तमाम तरह की बीमारी पकड़े हुए छात्र उसको, है कि नहीं, वो उसी में परेशान है, दवाएं खा खा के सो रहा है वो, ठीक है छात्रों। तो आप जो है अपनी ज़िंदगी में देखिए ना, आदमी तलाश क्या रहा है, सुकून वो मिल नहीं रहा है। तो पैसे में छात्रों जो है सुकून नहीं है। अगर आप देखा जाए तो यहाँ पे अगर अगर पैसे में सुकून होता तो गरीब रिक्शे वाला जो टेढ़ा करके गद्दी को सो ना रहा होता। लेबर पंद्रह मिनट का रेस्ट करते हैं और सो लेते हैं उसी के अंदर, लेकिन अमीर का खाना टिफिन वापस आ जाता है छात्रों, वो खा नहीं पाते। आपने देखा होगा सामान्यतः। तो अब यहाँ पे लोग ये अटकलें लगाएं कि पैसे सब कुछ नहीं छात्रों, है ना, पैसे आपकी लाइफ स्टाइल पे डिपेंड करता है, जीवन शैली पर, कि आप अपनी ज़िंदगी को कैसा बनाए रखें। यहाँ पे हम इसलिए हम इतना लेक्चर दे रहे हैं कि सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि उम्र, लिंग, गतिविधि स्तर, आपकी गतिविधि का स्तर क्या है, किस तरह का काम करते हैं, समग्र स्वास्थ्य जैसे कारकों के ऊपर, हाई कोलेस्ट्रॉल, चर्बी युक्त भोजन खाया कि नहीं, तेल मसाला, सिगरेट, शराब, अब इसमें रहेगा, रात भर जगना, कम सोना, छात्रों ये सब है ज़िंदगी, तो ज़िंदगी ख़राब दोगी। इसीलिए तो हमने आपको सारी बातें बताई। बस इतना आप ध्यान दीजिएगा जो एग्जाम ओरिएंटेड है कि कई सारे फैक्टर हैं जो ब्लड प्रेशर को आपको बढ़ा सकते हैं। छात्रों, शिशुओं में हृदय गति और रक्तचाप के बारे में बात कर रहा है तो दोनों चीज़ों में फ़र्क है। शिशु जब पैदा होता है छात्रों, नॉर्मली वो उसकी 140 रहती है, 120 से 140 पर मिनट जो है हार्ट बीट होती है उसकी, धीमे धीमे करके काउंटर यानी कम हो जाती है नॉर्मली, और उसका ब्लड प्रेशर छात्रों कम होता है हम लोगों से, काफ़ी 90-60 के करीब होता है, ठीक है। यहाँ पे शिशुओं में समान हृदय गति 100 से 160 यहाँ पे लिखा हुआ है। शिशुओं के लिए रक्तचाप के मानदंड उम्र, आकार, अन्य कारकों के आधार पर भिन्न है, लेकिन आमतौर पर सिस्टोलिक दबाव पैंसठ से 90 छात्रों, है ना, 90 से 60 या पंचानबे, दोनों बातें याद रखिएगा कि नॉर्मली जो ब्लड प्रेशर होता है शिशुओं में वो कम होता है। डायस्टोलिक दबाव के लिए करीब 30 से 60 के बराबर हो सकता है, ठीक है छात्रों में कोई परेशानी की जरूरत नहीं है।
क्योंकि ब्लड प्रेशर और हार्ट रेट दोनों इनवर्स होते हैं, दोनों उल्टा होते हैं, दोनों में फर्क होता है। आप देख सकते हैं कितना खुश है छात्र, क्योंकि उसे तनाव नहीं है। बाद में पढ़ाई का 18 किलो का बैग, ये पढ़ो वो पढ़ो, है कि नहीं बच्चा, पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, ये बच्चा भी इतना खुश शायद कभी फिर रह पाएगा, है कि नहीं। बच्चा खुश इसलिए क्योंकि अभी इस तनाव से मुक्त है छात्रों। तो आप भी मेडिटेशन वगैरह करिए, योग शोग करिए, है कि नहीं छात्रों, जिम वगैरह जाइए, हाँ जिम ज़रूर जाइएगा, लेकिन छात्रों ध्यान रखिएगा क्योंकि जोश में होश न गवा बैठिए। कई लोग वहीं से चले जाते हैं डायरेक्ट टिकट कटा के। कारण बच्चों आप सब समझ रहे हैं छात्रों को उनके अंदर क्या है कि बच्चों भला बचपना उनके अंदर भरा हुआ है, क्योंकि देखिए शरीर और मन दो अलग अलग हैं, फिजिकल पावर और मेंटल पावर। मेंटल तो कहती भाई ठीक है, अगल बगल में मार फोटो वोटो लगी रहती है, अर्नाल्ड वगैरह की आपने देखा, सचिन नेकर वगैरह के, रैम्बो वगैरह की, ठीक है, अब उनको देखा होगा गया, मार उठाया, आज पहला दिन है, खूब वजन उठाया, काम खत्म हो गया ना, कोलैप्स करके हार्ट उनका, खाली पेट जिम कर ली, एक्सरसाइज नहीं। छात्रों एक समझदार है के अंदर सुपरविजन है, गाइडेंस में रहिए, कोई बीमारी तो नहीं है, आप पहले अपनी जांच कराइए आपके अंदर है कि नहीं। दूसरा क्या है, जो आपका ट्रेनर है जिम का वो कितना काबिल है, पढ़ा लिखा है कि नहीं। कोई भी प्रकार का स्टेरॉइड्स वगैरह खा के सेहत नहीं बनानी। तो जिम में कितना आपको वर्कलोड करना है, कब करना है, सीखना है छात्रों। तो जो उसमें होश ना गवा बैठे छात्रों, इस बात का ध्यान रखिएगा। सामान्य हृदय जांच परीक्षण है, कुछ इन्वेस्टिगेशन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, हैं तो बहुत सारे छात्र, लेकिन क्या है कुछ हैं बहुत खास हैं। यहाँ कहता है कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, अब देखिए दो बातें छात्रों, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। ग्राफी एक प्रक्रिया का नाम, एक प्रोसेस का नाम है, और जिस डिवाइस से जो है हम आपके हृदय के जो है गतिविधियों को जांच करते हैं उसे छात्रों हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है, ग्राफी प्रक्रिया का नाम है। अब आपने जो है छात्रों ये जो है आ, लिस्ट निकलती लंबी सी पर्ची, आपने पढ़ा होगा अपने रेखा गणित के अंदर शायद, ठीक है, ये ग्राफ वाली कॉपी खरीदी हो पाँच रुपया दस रुपया की, ये ग्राफ पर जो है, क्योंकि इसको डॉक्टर की अलग से पढ़ाई होती है, साल दो साल मेहनत लगती है, आप सब आदमी इसको नहीं समझ सकते हैं कि हृदय के स्वास्थ्य को जांचने का सबसे अच्छा तरीका है आला लगाने के बाद, ब्लड प्रेशर नापने के बाद ईसीजी कराओ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कराओ। तो ये है डॉक्टर जो है, ये दो चौबीस घंटे का भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल डिवाइस आपके लगा देंगे, उसे हम लोग होल्टर बोलते हैं, ईसीजी होल्टर। और इसे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम हृदय की लय मूल्यांकन करने और असमानताओं का पता लगाने के लिए हृदय की विद्युत गतिविधियों को, क्योंकि इलेक्ट्रो लिखा है ना छात्रों, इसलिए विद्युत गतिविधियां। हृदय में क्या हमने बताया था, इंपल्सेस होते हैं, झटके होते हैं, इसलिए लय को जानने के लिए कि भाई हृदय है और काम कर रहा है। ये देखिए छात्रों लय है, ये सीधा हो गया, काम खत्म है, है कि नहीं। चार लोग उठाएंगे, इनको पहुंचाए आएंगे। कारण क्या छात्रों, एक्टिविटी नहीं है, जीरो, नथिंग, कुछ नहीं। तो हृदय की एक्टिविटी को नोट करने के लिए, जानने के लिए हृदय आपका क्या कर रहा है, एक ईसीजी कराना जरूरी है छात्रों। ईईजी से कंफ्यूज ना होइएगा, क्योंकि वो ईईजी मस्तिष्क के लिए कराया जाता है।
इकोकार्डियोग्राम हृदय की संरचना की छवियों बनाने और पंपिंग क्षमता वाल कार्यविधि सहित इसके कार्य का आकलन करने के लिए अल्ट्रासाउंड को उपयोग करता है। इलेक्ट्रो इकोकार्डियोग्राम छात्रों वो देख लीजिएगा गौर से, इसको हम लोग बोलते हैं टू डी इको बोलते हैं, टू डी इको भी बोलते हैं। ध्यान दीजिए, ये बहुत जरूरी है जानना। एक इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है, ये इकोकार्डियोग्राम है। इको का मतलब होता है प्रतिध्वनि। ये जैसे पेट का अल्ट्रासाउंड होता है छात्रों, उसी तरीके से आपका जेली लगा के हार्ट का अल्ट्रासाउंड करके सारी हृदय के अंदर वाल्व वगैरह जो भी सारी चीज़ें, हृदय की दीवार की मोटाई के बारे में, वाल्व के बारे में कोई डिफेक्ट तो नहीं है, वो सब चीज़ों को जानने का एक अच्छा परीक्षण है जिसे हम बोलते हैं टू डी इको। Exam में कई बार पूछा भी गया है। अगला है छात्रों होल्टर मॉनिटर। ये हमने आपसे बताया था चौबीस घंटे का ईसीजी है ये, ये आपके साथ में लगा रहता है। <clears throat> ये आपका <clears throat> चौबीस घंटे का पूरा आपको ईसीजी के पूरी पूरी एक माइक्रोचिप लगी रहती है, उससे पेन ड्राइव टाइप की, ठीक है, एसएसडी कार्ड, माइक्रो कार्ड जैसे होता था, लगा रहता है इसके अंदर। उसको ले जाकर डॉक्टर लोग फिर उसको देखते हैं चौबीस घंटे में आपका हृदय कब कब क्या क्या कर रहा था। चौबीस घंटे की ईसीजी की जरूरत जब पड़ती है जब वो वाले ईसीजी से बात नहीं बनती है, ठीक है। अगला है कार्डियक एमआरआई। छात्रों एमआरआई सुनते सुनते थक गए होंगे, पूर्ण रूप पूछा जाता है, अक्सर फुल फॉर्म पूछा जाता है इसका, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, चुंबकीय अनुनाद चित्रण, एमआरआई। तो उसी तरीके से कार्डियक एमआरआई भी होती है। Images of the heart structure, function and blood flow without radiation exposure, है ना, बिना कोई रेडिएशन के एक्सपोजर छोड़े हुए हृदय के अंदर जो गतिविधियां हैं उसकी संरचना, कार्य, रक्त का प्रवाह और छवियों को प्राप्त करने के लिए कार्डियक एमआरआई भी कराया जाता है। नेक्स्ट अगली जो छात्रों जो बात है वो है आपकी रक्त वाहिकाएं। ये था हमारा इससे पहले हार्ट पढ़ा हम लोगों ने, अब हमारी ब्लड वेसल्स आ गई, वो खास तीन प्रकार की होती हैं। एक आपको लाल दिखाई देंगी, एक आपको जो है नीली दिखाई देंगी और एक छोटी छोटी बारीक होंगी जिनको हम लोग केशिकाएं या कैपिलरीज बोलते हैं। पहला है छात्रों रक्तवाहिकाएं। रक्तवाहिका तीन प्रमुख प्रकार की होती हैं, धमनियां, केशिकाएं और शिराएं। ये जो आप देख रहे हैं इनको हम लोग बोलते हैं धमनियां, आर्टरीज। मोटी दीवार, ब्लड प्रेशर ज़्यादा, शुद्ध रक्त को ले जाना हृदय से पूरे शरीर में। They are three major type. पहला है ये रक्तवाहिकाएं जो ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय से दूर ले जाती हैं, जो हम पहले आपको बताया था। इनका मुख्य कार्य है कि शुद्ध रक्त का प्रवाह हृदय से शरीर में करना। ठीक है छात्रों, आगे अगर हम लोग बात करें, इसके अंदर एक अपवाद भी होती है, रुधिर वाहिनी हृदय के अंदर पाई जाती है, जिसे हम फुफ्फुस धमनी कहते हैं। उसको छोड़कर छात्रों पूरे शरीर में सभी रक्तवाहिकाएं जो धमनियां हैं वो शुद्ध रक्त का प्रवाह करती हैं, सिवाय फुफ्फुस धमनी, पल्मोनरी आर्टरी, जो कि हृदय के दाएं निलय से निकलकर फेफड़ों तक अशुद्ध रक्त का प्रवाह करती है। आगे हम बात करें कि इनकी दीवार मोटी लचीली होती है, इनके पास छोटे ल्यूमेन यानी अंदर की जो कैविटी का एरिया है वो काफ़ी सकरा होता है छात्रों। ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं ना मोटी दीवार, कहा है कि इसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा है ना, पाइप टूट जाएगा, फट जाएगा, उसी तरीके से।
धमनियों को छोटी धमनियों के नाम से भी जाना जाता है। इसमें एक नाड़ी होती है और रक्त तेजी से चलता है। क्या कह रहा है, arterioles are the noun is the smallest artery, यानी आर्टरी से भी छोटी छोटी बनी उसको क्या बोलेंगे, आर्ट्रियोल्स, और वेन से छोटी बनेगी तो वेन्यूल्स। कह रहा है जो सबसे छोटी, मान लीजिए यहाँ पे कोई आर्टरी है बहुत छोटी है छात्रों, तो उसको हम क्या कहेंगे, आर्टरी ना कह के आर्ट्रियोल्स कहेंगे, ठीक है। It has the pulse and blood, ठीक है, ट्रेवल्स इन द स्पर्ट्स। इनके अंदर क्या है, बड़ी तेजी के साथ रक्त जो है फैलता है। जैसे आपने देखा चेहरा आपको झापड़ मार दिया लाल हो गया, बुखार है चेहरा तमतमा रहा छात्रों, है ना, गुस्सा किया तो लाल हो गया कान वान, तो ये जल्दी से क्यों हो जाता है, क्योंकि इसमें ब्लड का सर्कुलेशन यानी रुधिर परिसंचरण तंत्र का हिस्सा बड़ी तेजी के साथ उथल पुथल करने लगता है। अगला है छात्रों शिराएं, ये रक्त वाहिकाएं जो ऑक्सीजन रहित रक्त को हृदय तक वापस लाती हैं। यानी हमारे शरीर में जो आपको हरी वाली नीली वाली दिखाई पड़ती है शरीर में, आपको देख लीजिएगा अपने हाथ में, दुबले लोग में ज़्यादा दिखाई देती है, ठीक है, और मोटे तगड़े लोगों में भाई नहीं दिखाई देगी। हाथ वाथ में देखिए आपको नीली नीली हरी हरी दिखाई दे रही है, ठीक है। इनमें बहुत कम प्रेशर होता है छात्रों। और इसमें कैसा ब्लड होता है, बिना ऑक्सीजन वाला। आता कहाँ से, पूरे शरीर से, पहुँचाया कहाँ जाता है, हृदय में। इनका काम कलेक्ट करना। यह रक्त वाहिकाएं जो ऑक्सीजन रहित रक्त, ये ये बात ध्यान दीजिएगा, ऑक्सीजन रहित, पतली दीवार, चौड़ा डायामीटर, डायामीटर बड़ा रहेगा, एरिया बड़ा रहेगा, तभी प्रेशर ज़्यादा कम होगा इसमें। इसमें लगभग 75% रक्त रहता है। अब छात्रों सवाल ये कि जो ग्लूकोज चढ़ाया जाएगा वो आर्टरी में या वेन्स में? वेन्स में, ठीक। दवाई चढ़ाई जाएगी वेन्स में, ब्लड का सैंपल वेन्स में। शिराओं की दीवारें धमनियों की तुलना में पतली होती है भाई, पतली क्यों होंगे आप समझ गए छात्रों, है ना, we go वगैरह लगता है इसमें, देख लीजिएगा, पतली होती है, इसमें वाल लगे होते हैं छात्रों जो ब्लड को एक दिशा में बहाते हैं। अब मान लो आप खड़े हो तो आपका पैर से ब्लड जो है नीचे से ऊपर कैसे आएगा, तो क्या है, वाल्व लगे रहते हैं, जो ब्लड बढ़ा फिर बंद, बढ़ा बंद, यानी एक दिशा में रुधिर का प्रवाह कराने के लिए वाल्व होते हैं। वह पूछ लिया जाए कि आर्टरी और वेंस में किसमें वाल्व होते हैं, तो आप कह दीजिएगा वेंस में, शिराओं के अंदर। ब्लड कैसा होता है, नीला, गंदा खून का है, ऑक्सीजन रहित। कहाँ से कहाँ ले जाता है रक्त, ये केशिक जो आपकी वेंस होती हैं शिराएं, ये शरीर से हमारे हृदय तक पहुंचाती हैं। 75% रक्त जो है हमारा इनमें पाया जाता है। अब तीसरी जो केशिकाएं छात्र हैं उनका नाम है केशिकाएं, यानी इनको बोलते हैं कैपिलरीज। इस शरीर के सबसे एंडिंग वाले भाग में जहां जाकर जिसे कहते हैं नदियों का मुहाना, दो नदियां जाके मिलकर डेल्टा उल्टा बनाती हैं, एस्चुरीज बनाती हैं, उसी तरह से आर्टरी और वेन जाके जहां खत्म समाप्त होंगी, खत्म होंगी, उस नेटवर्क को छात्रों हम लोग देखिए क्या कहेंगे, ये वाला नेटवर्क इसी को बोलते हैं कैपिलरीज है, ठीक है। ऊतक के अंदर जाके ये मिल जाएंगी। ये शरीर की सबसे छोटी रक्त वाहिकाएं हैं, इनमें किसी भी समय लगभग 5% रक्त आपको मिल जाएगा। इसमें किसी भी प्रकार की नाड़ी महसूस नहीं की जा सकती, यानी पल्स।
नहीं महसूस किया जा सकता। ये रक्त वाहिकाएं धमनियों शिराओं के बीच एक कड़ी के रूप में कार्य करती हैं, यानी दोनों को कनेक्ट करती हैं, या इनका सिरा है या इनका छोर है। ये इतनी बातें आप लोग ध्यान दीजिएगा छात्रों। अब ये था टॉपिक आपका लगभग कंप्लीट हुआ है। अब हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वो आपको यहाँ दिख रहा होगा। बड़ी तेजी के साथ हमारे शरीर के अंदर रुधिर का जो है, रुधिर पढ़ने जा रहे हैं हम लोग, ब्लड पढ़ने जा रहे हैं, ह्यूमन का ब्लड पढ़ने जा रहे हैं। और आप सबको अच्छी तरीके से परिचित है छात्रों, इसका जो मुख्य काम है शरीर के अंदर परिवहन का काम करना, क्योंकि आपको पता है चाहे वो दवाई हो, चाहे वो विटामिन हो, चाहे वो हार्मोन्स हो, चाहे वो एंजाइम हो, चाहे वो सांप का जहर क्यों ना हो, सब चीज़ को हमारे शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान में प्रवाह कराने के लिए, इसको पहुंचाने के लिए, इसको परिगमन कराने के लिए, ट्रांसपोर्ट कराने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है छात्रों, उसका नाम क्या है? रुधिर। तो रुधिर तो आपने देख ही लिया होगा बचपन से भाई, लाल लाल निकलता है, वो भी दो रंग का आप पढ़ ही चुके हैं, शुद्ध और अशुद्ध रक्त पढ़ चुके हैं। तो छात्रों अगर हम बात करें हमारे शरीर में, हमने बताया था कि हमारे शरीर में एक तरल संयोजी ऊतक है। अगर आपसे पूछे कि आपसे रुधिर क्या है, तो रुधिर का आप बताएंगे छात्रों की ये एक तरल संयोजी ऊतक है। संयोजी का मतलब होता है कनेक्ट करने वाला, चेन की तरीके से, ठीक है। यहाँ देखिए कहीं लिखा है, ये देखिए। फिर कहता है कि लिक्विड है, लिक्विड के बाद भाई तरल है, बह रहा है शरीर में, ठीक है। मांस वांस होता तो यहाँ रुक जाता, पूरे शरीर में बहता रहता है। कनेक्टिव का माने जुड़ा हुआ है, ये नहीं कि यहाँ तक बह रहा फिर गायब है, आगे फिर फिर मिला आपको, ऐसा नहीं, चेन की तरह से बह रहा है, ठीक है। आगे कह रहा है रुधिर क्या है, तरल संयोजी ऊतक है, जिसमें कह रहा है कि प्लाज्मा, रक्त कोशिकाएं और प्लेटलेट्स होते हैं। यानी कि अगर हम बात करें जिस रुधिर की बात कर रहे हैं वो अकेला नहीं है, उसके कुछ खास कंपोनेंट हैं। यानी रुधिर को देखा जाए तो दो, मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। अगर आप देखें तो उसके अंदर एक हल्के पीले रंग का द्रव निकलेगा, लिक्विड वाला हिस्सा, जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं छात्रों। उसमें विभिन्न प्रकार की प्रोटीन्स होती हैं, उनके अलग अलग कार्य होते हैं। और दूसरा अगर आपसे कहा जाए जो हमारे शरीर के अंदर रक्त कोशिकाएं होती हैं, उन्हें हम छात्रों हम लोग ब्लड वेसल्स, वो ब्लड कॉर्पसल्स या रुधिराणु बोलते हैं, रक्त के कणिकाएं बोल सकते हैं छात्रों। उसके अंदर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। रुधिर को हम लोगों ने मुख्यतः दो भागों में बांट दिया। प्लाज्मा जो लगभग पचपन प्रतिशत भाग जो है हमारे रुधिर का प्लाज्मा है, तकरीबन पैंतालीस प्रतिशत जो भाग होता है वो रुधिर कणिकाएं हैं, ब्लड वेसल्स होती हैं, जिनमें भी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और हम लोग प्लेटलेट्स वगैरह पढ़ेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे जो रुधिर बह रहा है, लाल लाल मखमल की टिकिया की तरह से जो नजर आ रही रक्त कणिकाएं, इसको छात्रों हम लोग आरबीसी बोलते हैं, इरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं, लाल रक्त कणिकाएं भी बोलते हैं। कई सवाल इससे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हमारा जो ब्लड है वो क्या है, एक लिक्विड है, टिश्यू है यानी ऊतक है, और दूसरा वो कनेक्टिव है छात्रों। देखने में लाल रंग का होता है क्योंकि सामान्यतः इसमें एक पिगमेंट पाया जाता है, उसका नाम है हीमोग्लोबिन, जिसकी वजह से हमारा ब्लड लाल होता है, ठीक है छात्रों। और दूसरी बात याद रखिएगा, हमारा जो ब्लड है लगभग एन एवरेज बॉडी के अंदर, एक एडल्ट के अंदर लगभग पाँच से छः लीटर पाया जाता है, और इसका जो पीएच मान है लगभग सात दशमलव चार के करीब होता है। यहाँ ब्लड लिखा है कि एक वयस्क के अंदर लगभग शरीर का आठ प्रतिशत ब्लड तक होता है।
ठीक है, आठ प्रतिशत टोटल वेट का आठ परसेंट ब्लड है और एक वयस्क के अंदर लगभग पाँच से छः लीटर होता है छात्रों, है ना, पाँच से छः लीटर लगभग। वजन नहीं इससे ज़्यादा कि दो सौ किलो के है तो नौ लीटर हो, ऐसा नहीं, बस पाँच से छः लीटर, ठीक है। तो शरीर का बहुत बड़ा हो जाना भी खतरनाक है, क्योंकि फिर हृदय वगैरह आप शरीर में पूरी तरह से रक्त को पहुंचाने में असमर्थ महसूस करते हैं। ये नहीं कि आप इनको तीन सौ किलो के हो जाइए तो बड़ा खुशी हो आपको, नहीं, नब्बे से आप चौरासी पचासी किलो से ऊपर जा रहे हैं तो सही नहीं है। लगभग छियासी किलो हो जाए, छः फीट हाइट है, सवा छः फीट हाइट हो जाए आपकी, तो छियासी किलो सत्तासी किलो बस। ज़्यादा वज़न बढ़ाना कोई अच्छी चीज़ नहीं है छात्रों, है ना। वज़न बढ़ेगा तो समस्याएं भी आपको बढ़ सकती हैं। कारण क्या है कि आपके हृदय के ऊपर अतिरिक्त दबाव पड़ेगा, रुधिर के ऊपर दबाव यानी ब्लड के ऊपर सर्कुलेशन की जरूरत पड़ेगी, मोर ब्लड की जरूरत पड़ेगी, बॉडी आपकी बड़ी हो रही है। ये हमारे शरीर के वजन का होता है लगभग पाँच से छः लीटर होता है। इसका लगभग जो पीएच है छात्रों, उसका जो नेचर है लगभग सात दशमलव चार है, जिसको हम स्लाइटली बेसिक या हल्का क्षारीय कहते हैं। लाल रंग का क्योंकि इसमें पिगमेंट है हीमोग्लोबिन का। हीमोग्लोबिन का काम क्या है आप सबको पता होगा, ऑक्सीजन को लाना और सी ओ टू को ले जाना, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस, गैसेस का परिवहन। ये लाल क्यों होता है हीमोग्लोबिन? क्योंकि इसके अंदर आयरन होता है छात्रों। आयरन का मतलब लोह होता है, लोहे की वजह से ये लाल होता है। यहाँ लिखा है छात्रों कि रक्त का सामान्य पीएच है सात दशमलव तीन पाँच से चार दशमलव पाँच है, यानी हल्का क्षारीय होता है, स्लाइटली बेसिक होता है। आगे क्या कह रहा है छात्रों कि इष्टतम पीएच माना जाता है। ये लाल रक्त कोशिकाओं, श्वेत रक्त कोशिकाओं, प्लेटलेट्स और तरल प्लाज्मा से बना होता है, जिसे हम ब्लड को पढ़ रहे थे कि किस किस चीज़ों से मिलकर बना है। तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा, अब आपको ये ब्लड के Components नजर आ रहे हैं। यहाँ आप देख रहे हैं छात्रों, ये neutrophils, monocyte, lymphocyte, basophils, eosinophils, जो आपको पर्पल कलर की दिखाई दे रही हैं, ये छात्रों डब्ल्यूबीसीज हैं, व्हाइट ब्लड सेल, या हम जिसे कहते हैं श्वेत रक्त कणिकाएं, ठीक है। इनको भी हम अभी देखने जा रहे हैं। श्वेत रक्त कणिकाएं, इनका मेन काम क्या है? डिफेंस में, यानी हमारे शरीर में रोग प्रतिरोध क्षमता पैदा करना, रोगों से लड़ना, ये हमारी कोशिकाओं का काम है, जिन्हें हम रुधिर कोशिका कहते हैं, या हम डब्ल्यूबीसी या श्वेत रक्त कणिकाएं, ल्यूकोसाइट भी इन्हीं को बोला जाता है। ये पांच होती हैं, यानी पांच प्रकार की होती हैं, eosinophils, neutrophils, basophils, monocyte, lymphocyte. ये पर्पल रंग की दिखाई दे रही है, बड़े आकार की है, संख्या इनकी बहुत ज़्यादा हमारे शरीर में नहीं होती है, ये कम होती हैं, इनका जीवन काल भी बहुत छोटा होता है। जो लाल लाल आप टिकिया देख रहे हैं मखमल की तरह से, वेलवेट की तरह से, ये आरबीसी हैं छात्रों, लाल रक्त कणिकाएं हैं। इनका काम क्या है? ऑक्सीजन को लाना और सीओ टू को ले जाना, ठीक है छात्रों। इनके ऊपर हीमोग्लोबिन पाया जाता है, जिससे कि लाल दिखाई देती हैं, और ये धसी हुई होती है। इनका जो द्वि अवतली संरचना होती है, इसे हम कहते हैं बाई कॉन्केव बोलते हैं, ठीक है छात्रों। और इसके अंदर कोई भी प्रकार का केंद्रक नहीं पाया जाता। एग्जाम में सवाल आता है कि मनुष्य की आरबीसी में केंद्रक पाया जाएगा कि नहीं पाया जाएगा, न्यूक्लियस होता है विद न्यूक्लियस या विदाउट न्यूक्लियस, तो आप कहेंगे कि हमारी जो आरबीसी है उसका जो अंदर न्यूक्लियस या केंद्रक अनुपस्थित होता है।
यहाँ पे छात्रों फिर आप देख रहे होंगे यहाँ पे जो पतली पतली आपको ये नज़र आ रही हैं, इनको प्लेटलेट्स बोलते हैं। बेहद इंपॉर्टेंट है, खासतौर से डेंगू की बीमारी में। आपने सुना होगा डॉक्टर्स कहते हैं प्लेटलेट्स बड़ी तेज़ी से गिर रही, क्योंकि डेंगू एक वायरल फीवर है जिसमें प्लेटलेट्स बड़ी तेज़ी से कम होती हैं और संख्या कम होते होते एक समय आता है कि इंसान की मौत हो जाती है। कारण है नाक मुंह से आपको ब्लड आने लगेगा। इसका पीछे कारण है कि जो प्लेटलेट्स होती हैं वो रुधिर का थक्का जमाने में सहायता करती हैं। थक्का जमाने वाली कोशिकाएं कम होंगी, रुधिर का थक्का नहीं जमेगा। तो यहाँ पर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, ये चार बातें आपने याद रखिएगा, ये हमारे ब्लड के सबसे मेन कंपोनेंट है। तो blood divided into two parts, plasma और ब्लड कॉर्पसल, रुधिराणु और प्लाज्मा। प्लाज्मा एक लिक्विड है, एक तरल है, वो भी हम आपको बताएंगे। पहला है छात्रों एरिथ्रोसाइट, आरबीसी, लाल रक्त कणिकाएं या लाल रक्त कोशिकाएं भी बोल सकते हैं, इंटर में ट्वेल्थ तक में लिखा हुआ है। आरबीसी मनुष्यों में केंद्रक रहित दुई अवतली कोशिकाएं हैं, इनको एरिथ्रोसाइट्स के नाम से भी जाना जाता है। आप देख सकते हैं ये एरिथ्रोसाइट्स, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है कि आरबीसी का असली नाम क्या है, तो आप बताइएगा कि एरिथ्रोसाइट्स है, ठीक है, ये आला लिखा हुआ एरिथ्रोसाइट्स। इनकी जो जीवन काल, उस पर भी चर्चा अक्सर सवाल आता है एग्जाम में। आप देख सकते हैं ये होल ब्लड है, पूरे ब्लड के अंदर ये आपको नजर आ रही जो पर्पल कलर की हैं वो डब्ल्यूबीसी हैं, श्वेत रक्त कणिकाएं हैं, पांच प्रकार की होती हैं। मेन काम है शरीर के अंदर डिफेंस करना। जो लाल लाल टिकिया, इनका काम कुल मिलाकर ऑक्सीजन को लाना और CO2 को ले जाना, ट्रांसपोर्टेशन का काम है। इनकी तादाद बहुत ज़्यादा मिलियन में पाई जाती है, ठीक है छात्रों, ध्यान दीजिएगा। इनकी जो लाइफ है लगभग 120 दिन रहती हैं जिंदा ये, ठीक है। इनके अंदर कोशिका केंद्रक नहीं पाया जाता। बाकी प्लेटलेट्स का काम आपको पता ही, रुधिर का थक्का जमाना। आरबीसी का जीवन काल औसत लगभग 120 दिन है, ठीक है। इनका लगभग, जरूरी नहीं छात्रों 120 दिन हो। और इनकी जो नॉर्मली संख्या है वो 4.2 से लेकर 6.2 मिलियन पर माइक्रो लीटर ब्लड में पाया जाता है। यानी ये करीब 45 से लेकर छियासठ या बासठ लाख जो है आरबीसी जो होती हैं वो करीब 45 लाख से लेकर पैंसठ लाख जो है वो एक छोटे से नोक के बराबर जो ब्लड होगा उसके अंदर पाई जाएंगी। जीवन काल इनका आपको बहुत मही लंबा है, चार महीने या 120 दिन। अगली जो कोशिकाएं हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में इनका रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में कहता है कि हमारे इनमें से कौन सी कोशिकाएं हैं जो हमारे शरीर में रोगों से रक्षा प्रदान करती हैं, फाइट अगेंस्ट डिजीजेज, रोगों से रक्षा प्रदान करने के लिए आपको बता दें कि इनका नाम है ल्यूकोसाइट। ये भी एग्जाम में पूछता है कि ल्यूकोसाइट किसे कहते हैं, तो आप कहेंगे डब्ल्यूबीसी को। ये कितने प्रकार की होती है? पांच प्रकार की, जो हम कई बार आपको बता चुके हैं। ल्यूको मतलब होता है सफ़ेद, रंगहीन रक्त कोशिकाएं रंगीन होती हैं क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता, हीमोग्लोबिन लाल होता है क्योंकि उसमें आयरन पाया जाता है। डब्ल्यूबीसी जो होती है वो कितने प्रकार की हैं छात्रों? पांच प्रकार की।
टाइप्स ऑफ ब्लड वेसल्स, यहाँ पे जो आपसे कह रहा है ब्लड सेल्स, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे कि डब्ल्यूबीसी भी देखा जाए तो पांच प्रकार की हैं। दो आप देख रहे होंगे ये एक जैसी नजर आ रही है, इनको हम कणिका रहित बोलते हैं, लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, और न्यूट्रोफिल्स, स्नोफिल, बेसोफिल इनको बोलते हैं कणिकामय, यानी जिसके अंदर कण पाए जाएं, जिस तरह से आप देख रहे हैं इस तरह के स्पॉट्स पाए जाएं, इनको बोलते हैं हम लोग कणिकामय हिंदी में, या इनको बोलते हैं कणिका रहित। इस देखिए एकदम बिल्कुल चपटी फ्लैट है, स्मूथ है, इसके अंदर कोई भी कण नहीं है। ये टोटल है डब्ल्यूबीसी, अलग अलग पांचों का काम है। इनकी संख्या को डॉक्टर साहब देखकर आपको दवा लिखते हैं और जान जाते हैं कि आपके अंदर कौन तरह की बीमारी हो रही है। इनकी संख्याओं पे ये तीन खास प्रकार की कोशिकाएं हैं, कुछ एलर्जी से रिलेटेड है, स्नोफिलिया वाली आप स्नोफिल जानते ही हैं, न्यूट्रोफिल एलर्जिक रिएक्शन है, बेसोफिल आपको पता ही छात्रों, ये भी कुछ खास बीमारियों से संबंधित हैं। अगले आप बात करें छात्रों क्वांटिटी के बारे में, डब्ल्यूबीसी जो नॉर्मली होती हैं वो आपकी 4000 से लेकर 11000 माइक्रोलीटर के अंदर, यानी 4000 से 11000, एक छोटी सी बूंद अगर आप ले लें, ठीक है, माचिस की तीली के ऊपर एक बूंद हो, उसके अंदर करीब करीब 4000 से लेकर 11000 डब्ल्यूबीसी पाई जाती हैं एक छोटे से बूंद के अंदर। इनकी जो लाइफ है छात्रों बहुत कम होती है, 3 से 5 दिन, या कहीं कहीं पे लिखा हुआ 3 से 9 दिन भी लिखा हुआ है। 3 से 9 दिन वाला आंसर आप टिक कर दीजिएगा तो ज़्यादा सही होगा। 4000 से 11000 तक रहती है। अगर इनकी संख्या बढ़ जाती है तो ब्लड कैंसर भी हो सकता है। अगला है छात्रों प्लेटलेट्स हैं, जिसे हम लोग थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। प्लेटलेट्स को चढ़ाया भी जाता है उस वक्त जब आपके शरीर में ये कम हो जाए। प्लेटलेट्स हमने आपसे बताया था डेंगू के अंदर खास तौर से काफ़ी तेज़ी से ये गिरती हैं, क्योंकि उसका वायरस जो होता है वो इसी पर हमला करता है। थ्रोम्बोसाइट अस्थि मज्जा से विनिर्मित विशेष रक्त कोशिकाएं हैं। रक्तस्राव होने पर प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं। प्लेटलेट्स की जो लाइफ है मात्र जो है 3 से 5 दिन है छात्रों, ज़्यादा जीवन नहीं होता है। ये हमारे शरीर में कई हिस्सों में बनती हैं, इनको बढ़ाया भी जा सकता है। ये रक्त का थक्का जमाने में मदद करते हैं, कटने या घाव लगने प्लेटलेट्स जमने में मदद करते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ यही है, विटामिन भी पढ़ाया था, विटामिन के भी काम करता है। इनका एवरेज लाइफ है 8 से 10 दिन है, जनरली कहीं कहीं पर 3 से 5 दिन लिखा हुआ है, बहुत ज़्यादा लंबी इसकी लाइफ नहीं रहती। छात्रों अगला जो Components है वो हमारा प्लाज्मा है छात्रों। प्लाज्मा, प्लाज्मा नाम आपने कई जगहों पे सुना होगा। ब्रह्मांड पदार्थ की चौथी अवस्था को भी हम लोग प्लाज्मा कहते हैं, solid liquid gas and plasma. Plasma एक तरल पदार्थ है, यानी जो रुधिर के अंदर अगर आप सारी कोशिकाओं को निकाल लें तो जो बचा हुआ हिस्सा होगा, द्रव बचेगा, वो क्या होगा, प्लाज्मा होगा। प्लाज्मा में मुख्यतः पानी होता है और कुछ पर जो है प्रोटीन पाई जाती हैं। यह हमारे ब्लड का लगभग 55% भाग बनाता है। यह हल्के पीला होता है। रक्त प्लाज्मा में लवण यानी साल्ट, पोषक तत्व, पानी और एंजाइम वगैरह पाए जाते हैं। तो रुधिर के अंदर अगर देखें तो प्लाज्मा में पानी सबसे ज़्यादा होता है, लगभग 90% से ज़्यादा छात्रों। प्लाज्मा चढ़ाया भी जाता है, आपने सुना भी होगा। प्लाज्मा थेरेपी के बारे में कोविड के अंदर इस्तेमाल किया गया था। The elements of blood छात्रों, अब यहाँ पे आपको खुल के चीज़ें यहाँ पे नज़र आ रही होंगी। अब आप देख सकते हैं गौर से कि आपका ब्लड में लगभग 55% भाग जो है वो क्या है, तरल पदार्थ है, जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं, हल्के पीले रंग का।
प्लेटलेट्स जो है आपकी यहाँ पे नज़र आ रही हैं। आरबीसी लगभग इकतालीस प्रतिशत हैं, न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट, इस्नोफिल, डब्ल्यूबीसी के लगभग यहाँ पे चार प्रतिशत आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं। तो सारा बड़ा हिस्सा जो है वो किसका है, आरबीसीज का है जो कि मिलियन में है, फिर डब्ल्यूबीसी का है, फिर उसके बाद बचा हुआ प्लेटलेट्स का तीसरे नंबर पर। प्लाज्मा छात्रों आपको लगभग पता चल गया पचपन प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत में हमारी डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और प्लेटलेट्स कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो ब्लड एक कंपोनेंट है, एक मिक्सचर है जिसके अंदर ये सभी भाग पाए जाते हैं। आगे छात्रों है प्लाज्मा वर्सेस सीरम। अक्सर आपने सीरम इंस्टीट्यूट का नाम भी सुना होगा, ठीक है। सीरम जो होता है छात्र वो प्लाज्मा से थोड़ा सा अंतर है सीरम में। कारण क्या है आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ आपको नजर आ रहा है ब्लड के बाद यहाँ पे कह रहा है plasma is the liquid cell free part of blood that has been treated with anticoagulant. Anticoagulant जो होता है जमने से रोकने वाला। Serum is the liquid part of blood after coagulation. जमने के बाद जब ब्लड जम जाए और जमे हुए ब्लड का हिस्सा आप अलग कर दें, ये वाला देखिए, तो जो बचा हुआ हिस्सा होगा छात्रों वो यानी क्लॉटिंग के बाद वो सीरम कहलाएगा, यानी क्लॉटेड। तो serum is equal to plasma minus fibrinogen. Fibrinogen एक प्रोटीन होती है, एक फाइबर्स प्रोटीन होती है जो कि ब्लड क्लॉटिंग में मदद करती है। अगर आपके सीरम, आपका जो है प्लाज्मा में सीरम जो होगा, प्लाज्मा में से आप इसको घटा देंगे जमे हुए भाग को, तो जो पीला वाला भाग बचेगा उसे हम सीरम कहेंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है छात्रों, ठीक है। तो ये आपका जो है आज का आपका था पूरा blood circulatory system, जिसमें हम लोगों ने दो महत्वपूर्ण भाग यानी हृदय पढ़ा, हृदय के संरचना के बारे में, उसके कार्यविधि के बारे में, संबंधित आंकड़ों के बारे में छात्रों, और उसके बाद हम लोगों ने ब्लड वेसल्स पढ़ा, आर जो है आपकी वेन्स, आर्टरीज और जो है कैपिलरीज के बारे में, ठीक है छात्रों। और उसके बाद ब्लड पढ़ा और ब्लड के Components. उम्मीद है कि आपको चीज़ें अच्छी लगी होंगी क्लास, तो ज़रूर आप हमसे मुलाकात करेंगे, नेक्स्ट क्लास का इंतज़ार रहेगा आपको, ठीक है। और उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में। All the best, thank you.